Hello everyone, this is Siddharth Patel. Welcome to Magnet Brains. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे क्लास केजी से लेके क्लास 12 तक पढ़ाया जाता है और यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। Magnet brains पर ऐसा नहीं होता है कि दो चैप्टर आपको फ्री में देने के बाद हम आपसे कोई फी चार्ज करते हैं या हम आपसे कोई सब्सक्रिप्शन की मांग करते हैं। यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल मिलेंगे। और ये है Magnet Brains की पूरी ह्यूमैनिटीज की टीम जो कि जोरों शोरों से मेहनत करती है आप लोगों के लिए वीडियोस बनाने, सो that आप इन वीडियोस को देख के एग्जाम्स में बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सके और अपने माँ-बाप का नाम रोशन कर सके। आज के इस वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, that is transport and communication. जो आपकी बुक है इंडिया पीपल एंड इकोनॉमी, उसका जो चैप्टर नंबर 10 है Transport and Communication, उसको हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं इस वीडियो में। ये चैप्टर बहुत ही सिंपल है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। ये चैप्टर आप लोगों को लगेगा कि हाँ सर हम डेढ़ घंटे में या दो घंटे में हम इस पूरे चैप्टर को खत्म कर सकते हैं। इस चैप्टर में टेक्निकलिटीज बहुत, टेक्निकलिटीज एक समझो आपकी है ही नहीं, बहुत कम है, एकदम ना के बराबर टेक्निकलिटीज है। आप लोग एक बार रीड करोगे उसी में आपको मजा आ जाएगा, एकदम स्टोरी फॉर्मेट में है। तो इस चैप्टर में कुछ भी घबराने जैसी बात नहीं है, बहुत ही ईजी चैप्टर है, बहुत ही शानदार चैप्टर है। सो हम इस चैप्टर को इस वीडियो में स्टार्ट करने वाले हैं। और जैसा कि आपको पता है कि हम पहले वीडियो में क्या करते हैं, हम पहले वीडियो में माहौल बनाते हैं, हम पहले वीडियो में पूरा समा बांध लेते हैं ताकि हम इस चैप्टर को ताकि हम इस चैप्टर को पहले वीडियो में ही बहुत अच्छे से समझ लें। फर्स्ट जो वीडियो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए होता है क्योंकि क्योंकि ये पूरी स्टोरी बना देता है और इस स्टोरी को आप रिलेट करेंगे बाकी सारे वीडियो से, सो आपको सारी चीजें ऑलरेडी क्लियर हो जाएंगी। सो, छोटा सा वीडियो है ये वाला आप लोगों के लिए। अगेन हम स्टोरी बनाएंगे कि ये पूरा चैप्टर किस चीज से डील करता है। अब मैं वापस हेडिंग पे जाता हूं, Transport and Communication. अब ये जो आप इमेज देख रहे हो, यहाँ पे कुछ फैक्ट्रीज वगैरह लग रही है, कुछ ट्रक्स वगैरह खड़े हैं, ये सामान इसमें रख रहे हो, ये ट्रक कहीं और जाएंगे। या आप आपकी जो बुक शेल्फ है या आप आपकी लाइब्रेरी जो देखते हैं स्कूल में या आपके घर में जो बुक्स है, आप सोचिए ये बुक्स आपके आपके पास में कहाँ से आई। मतलब ये बुक्स कहीं गई होंगी, कहीं प्रिंट हुई होंगी, फिर वहां से वो शॉपकीपर के पास गई होंगी, शॉपकीपर के पास में आप गए होंगे और वहां से आपने उन बुक्स को खरीद के आपने लिया होगा। या हम थर्ड इमेज में देखें तो थर्ड इमेज में हमें ये देख रहा है देख रहे हैं कि खेती में, मतलब खेत में ये ट्रैक्टर अपना काम कर रहा है। यहाँ पे खेती में बहुत सारे काम इक्विपमेंट ट्रैक्टर्स इनसे होते हैं और यहाँ पे जो फसल कटेगी, ये फसल कट के हम मंडी में देते हैं, मंडी वाले इसे किसी इंडस्ट्रीज को देंगे और इंडस्ट्री वाले इसे मार्केट में सेल आउट करेंगे। कुछ भी लाइक गेहूं का वो लोग आटा बना के वो लोग मार्केट में देंगे। तो इस पूरे प्रोसेस में कहीं ना कहीं आपको Transport की आवश्यकता जरूर होती है। अगर हम देखें कि फैक्ट्री में काम चल रहा है, फैक्ट्री में कुछ गुड्स बन रहे हैं, फैक्ट्री में अच्छा खासा प्रोडक्शन हो रहा है, तो यहाँ पे Transport की आवश्यकता कैसे पड़ी है कि ये सामान को लेके कौन जाएगा, ये सामान को बाहर मार्केट तक भी तो पहुंचाना है, सिर्फ फैक्ट्री का ही थोड़ी ना काम है, हमें इस सामान को मार्केट तक भी तो पहुंचाना है। या इस फैक्ट्री में रॉ मटेरियल भी तो लगेगा, तो वो रॉ मटेरियल कहाँ से आएगा? वो रॉ मटेरियल मान लो अगर यहाँ से आ रहा है, लाइक खेत वगैरह से आ रहा है, तो यहाँ से ट्रक में ये सारे सामान यहाँ आ रहे हैं, फिर यहाँ पे वो सारा सामान बन रहा है और सारा सामान बनने के बाद इन ट्रक में फाइनल गुड्स को रख के मार्केट में पहुंचाया जा रहा है। वैसे ही अगर आप बुक्स देखते हैं तो ये बुक्स कहीं बन रही है, कहीं से मतलब वुड मतलब पेपर के लिए कहीं से हम कोई दूसरा रॉ मटेरियल ला रहे हैं, फिर इनको प्रिंट हो रही है, फिर ये आपकी लाइब्रेरी तक जा रही है, फिर वहां से आप घर लेके जा रहे हो। तो इन सब में क्या हुआ, कहीं ना कहीं Transport की आवश्यकता हुई। आप मॉल जाते हो तो मॉल आप किससे जाओगे? आप ऑटो से जाओगे, आप अपनी स्कूटी से जाओगे, आप अपनी कार से जाओगे, आप अपने बाइक से जाओगे, आप साइकिल से जाओगे, कहीं ना कहीं एक Transport तो आप यूज करोगे ना मॉल जाने के लिए। ऐसा ही थोड़ा ना है, हम पैदल भी जा सकते हैं। अब आप ये मत बोलना कि सर हम पैदल भी तो जाते हैं, बिल्कुल अगर घर के पास में होगा तो पैदल जाओगे, लेकिन जो दूर होता है हमारे घर के बाहर मॉल, तो उसमें हम कहीं किसी में बैठ के जाते हैं ना। आप स्कूल जा रहे हो तो आप बस में जा रहे हो, तो Transport की जरूरत लग रही है ना। वैसे ही यहाँ पे अगर हम primary activities that is agriculture में भी देखें तो यहाँ पे भी Transport की आवश्यकता हो रही है ना, बिना Transport के चीजें कैसे चल रही है। तो आप कोई सी भी चीज देखिए, आप अपने घर में कोई सा भी सामान देखिए, चाहे आप ये बोर्ड देख रहे हैं, चाहे आप ये पेन देख रहे हैं, ये सारी चीजें यहाँ पे कैसे आई, Magnet Brains के ऑफिस में कैसे आई, यहाँ पे Transport के द्वारा ये सारी चीजें Magnet Brains के ऑफिस में आई है। अब हम आते हैं सेकेंड वाले टॉपिक पे, सेकेंड वाली हेडिंग पे, that is communication. अब कम्युनिकेशन में आज के तारीख में हम देखते हैं कि हम कम्युनिकेट करते हैं लोगों से थ्रू जूम मीटिंग, हम जूम मीटिंग के थ्रू, वीडियो कॉल्स के थ्रू, गूगल मीट के थ्रू आपकी ऑनलाइन क्लासेस चल रही होंगी तो जूम पे चल रही होगी, या फिर अलग-अलग जो ऐप्स हैं जो आपकी कॉलेज ने आप लोगों के लिए बनाया उसके माध्यम से चल रही है। सो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हम कम्युनिकेट कर रहे हैं, यहाँ पे हम चीजों को कम्युनिकेट कर रहे हैं। आज के टाइम में अगर आप और देखो तो इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, व्हाट्सएप हो गया, मैसेंजर, यूट्यूब, ये सारी चीजें क्या है, ये कम्युनिकेशन, आइडिया, आइडियाज के बारे में बात करती है, आइडियाज फ्लो हो रहे हैं, ठीक है। यूट्यूब पे आप क्या देखते हो, यूट्यूब पे कोई इंसान एक अपना आइडिया दे रहा है, आप वो आइडिया देख रहे हो, मैं भी ऐसा कर लेता। सो यहाँ पे कम्युनिकेशन भी इजीली हो रहा है और कम्युनिकेशन में भी कुछ कुछ माध्यम है, लाइक जूम कॉल हो गया, लाइक वीडियो कॉल, व्हाट्सएप हो गया, इंस्टाग्राम हो गया जो कि आज के तारीख में सबसे ज्यादा फेमस है, यूट्यूब उससे भी ज्यादा फेमस है। सो ये सारी चीजों में क्या हो रहा है, ये सारी चीजों में कम्युनिकेशन हो रहा है। तो ये जो पूरा चैप्टर है Transport and Communication, ये पूरे चैप्टर में एकदम बेसिक चीजें जो डे टू डे लाइफ से डील कर रही हैं, जो कि आप डे टू डे लाइफ में डेली आप इन चीजों को इस्तेमाल कहीं ना कहीं कर रहे हो, या फिर आप डेली कहीं ना कहीं Transport के माध्यम से आप कहीं ना कहीं जा रहे हो। तो यहाँ पे कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि डेली बेसिस पे आपके साथ हो रही है, पल पल पे आपके साथ में हो रही है।
इन्हीं चीजों को हम यहाँ पे अच्छे से डिटेल वे में समझेंगे। क्लियर है? Now the following diagram shows the major means of transport. अब हम यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो से क्या करेंगे, हम मींस ऑफ Transport पढ़ेंगे। लाइक लैंड में हम पढ़ेंगे रोड, रेलवे, पाइपलाइन। फिर हम वाटर में पढ़ेंगे inland waterways, sea way, sea and oceanic route. Like एक वाटरवेज वो होते हैं, मान लो कि हमने देखा कि हमको सामान कहाँ कहाँ से कहाँ लेके जाना है। मान लो इनलैंड वाटरवेज में हम लोग ये देखते हैं कि जो हमारे इंडिया में जो नदियां हैं अंदर ही, लाइक गंगा हो गई, नर्मदा हो गई, यमुना हो गई, यहाँ पे क्या हो रहा है, हम सामान कहीं पे पहुंचा रहे हैं, तो वो नदी में हम नहीं देखते, नदी में भी छोटे छोटे शिप्स चलती है, तो वो इनलैंड वाटरवे हो गया। और वही ओशियनिक वाला क्या हो गया कि जो बड़े बड़े जहाज जो समुद्र में चल रहे हैं, ये वो वाली बात हो गई। रोड जो आप देख ही रहे हो, रेलवे, पाइपलाइन में क्या है, गैस वगैरह ये सारी चीजें जा रही, पाइपलाइन गैस मतलब पाइपलाइन, गैस की पाइपलाइन होती है, वाटर की पाइपलाइन होती है, ठीक है। सो यहाँ पे भी पाइपलाइन के माध्यम से भी चीजें हो रही है। Then air में हम देखेंगे नेशनल और international, international flights, national flights, आपको कहीं इंडिया में ही कहीं जाना हो, आपको कहीं विदेश जाना हो, तो ये तमाम चीजें हम इस पूरे चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। कुल मिला के हम इस चैप्टर में क्या आप देखेंगे, कुल मिला के हमें ये देखना है जो आप डे टू डे लाइफ में आप ऑब्जर्व कर रहे हो चीजों को, उसी को आपकी बुक में लिखा है, जो अभी तक आपने फील किया है, जो अभी तक आपने ऑब्जर्व किया है, उन्हीं चीजों को अब हमें यहाँ पे पढ़ना है। बस थोड़ा सा आपको क्या करना है, सिस्टमेटिक वे में अभी हमें चीजें लिखना है। आप कोई भी प्लेन के बारे में बोलेगा तो हम ऐसे लिख देंगे कि ओ हो एक प्लेन जा रहा है दिल्ली से बैंगलोर, हम ऐसा बोलेंगे। लेकिन अब हमें थोड़ा सा सिस्टमेटिक वे में यहाँ पे करना है कि नेशनल ये होता है, इंटरनेशनल ये होता है। रोड है तो रोड में नेशनल हाईवे होते हैं, स्टेट हाईवे होते हैं, हम इनका थोड़ा क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। रेलवे होती तो इंडिया में रेलवे बहुत एक इंपॉर्टेंट सोर्स है। फिर मेट्रो आ गई, फिर आजकल हम लोग देखते हैं वंदे भारत एक्सप्रेस, नई नई सुपर फास्ट ट्रेन आ रही है, बुलेट ट्रेन की हम लोग बात कर रहे हैं, तो हम थोड़ा सा उनके बारे में बात करेंगे। पाइपलाइंस में हम देखेंगे गैस की पाइपलाइन होती है, वाटर पाइपलाइंस होती है, उनके बारे में देखेंगे। वाटर वाटर के बारे में देखेंगे कि समुद्र में हम देखते हैं कि कैसा हमारा ट्रेड हो रहा है दूसरे देशों के साथ में। फिर इनलैंड में देखेंगे कि इनलैंड में हम लोग देखते हैं कि कैसे कई बार इंडिया में एक जगह से दूसरे जगह अगर सामान पहुंचाना है तो हम ये नदियों का इस्तेमाल करते हैं। प्रीवियस वीडियो में हमने हमारा एक नया चैप्टर स्टार्ट किया था, that is transport and communication, जो कि आपकी book India people and economy का है, class 12 Geography का। इस चैप्टर में लास्ट वीडियो में हमने एक पूरा माहौल बना लिया था, हमने पूरा एक समा बना लिया था कि Transport and Communication में हम क्या पढ़ने वाले हैं, और बहुत ही इजी चीजें हैं। ये चैप्टर बिल्कुल भी टेक्निकलिटीज वाला नहीं है, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बहुत ही सरल चैप्टर है। ऐसी चीजें हैं जो डे टू डे लाइफ में आप लोग देखते हैं, बस अब हमें उसे बुकिश लैंग्वेज में पढ़ना है, बुक की लैंग्वेज में हमें उसे थोड़ा सा समझना है। बाकी वही रोड है जिस पे आप ट्रैवल कर रहे हो, वही ट्रेन है जिसमें आप लोग बैठ के जा रहे हो, वही प्लेन है जो आप लोग देख रहे हो जिसमें आप लोग बैठ रहे हो, वही मेट्रोज हैं। अब हर शहर में तो मेट्रो नहीं है, लेकिन कुछ लोगों ने तो मेट्रो में ट्रेवल किया होगा, कुछ लोगों ने देखा है, वही मेट्रोज हैं। तो इसमें कुछ भी नया नहीं है, वही चीज़ें हैं, बस हमें इसे थोड़ा सा एक डिटेल वे में समझना है। लाइक रोड्स में हम लोग देखेंगे नेशनल हाईवे क्या होता है, स्टेट हाईवे क्या होता है, डिस्ट्रिक्ट रोड्स क्या होते हैं, इनका हम थोड़ा सा क्लासिफिकेशन के बारे में समझेंगे, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं लैंड Transport पे। लैंड Transport कौन कौन से होते हैं? एक तो रोड वाला होता है लैंड Transport, एक रेलवे और एक पाइपलाइन। इन तीनों को हम लोग लैंड Transport में जोड़ते हैं, ठीक है। और टू बी स्पेसिफिकली हम लोग बात करने वाले हैं रोड Transport के बारे में। तो पहले एक ओवरव्यू देख लेते हैं लैंड Transport के बारे में, then हम लोग आगे बढ़ेंगे। The pathways and unmetalled roads have been used for transportation in India since ancient time. With the economic and technological development, metal roads and railways were developed to move large volume of goods in India. People and economy, people from one place to another. Ropeways, cableways, pipeline were devised to cater all the demands of transporting specific goods under special circumstances. आप खुद सोचिए लैंड Transport के बारे में, आप खुद थोड़ा सा दिमाग लगाइए कि ये जो लैंड Transport है ये सबसे ज़्यादा मीन्स ऑफ Transport आज की तारीख में यूज होने वाला है। और आज की तारीख में ही नहीं, अगर हम एंशिएंट टाइम में भी जाएं तो कहाँ हम इतने प्लेन और कहाँ हम समुद्र में, हम कहाँ ऐसे जहाज में जा रहे हैं, इतना नहीं होता था ना। इवन आप आज भी देखें तो आज हम ट्रेन और रोड पे जो ट्रैफिक रहता है, जो यहाँ पे जो पैसेंजर्स रहते हैं, चाहे आप रोड्स पे देखिए चाहे आप ट्रेन पे देखिए, वो हमें प्लेन या वो हमें शिप्स पे देखने को नहीं मिलता है जितना कि हम रोड पे और ट्रेन में देखते हैं। तो जो लैंड Transport है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट मोड ऑफ Transport है, क्योंकि सबसे ज्यादा पैसेंजर्स या तो बाय रोड जा रहे हैं या बाय ट्रेन जा रहे हैं, और उसमें उसमें भी मोर स्पेसिफिकली बाय रोड जाने वाले पैसेंजर की सबसे बड़ी संख्या है। जो प्लेन है या जो शिप्स वगैरह हैं ये बेसिकली यूज हो रहे हैं गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने में। लाइक अगर इंटरनेशनल ट्रेड की हम लोग बात करें तब वहां शिप का रोल या प्लेन का रोल आ जाता है। प्लेन ऐसा नहीं है प्लेन हमारे पैसेंजर्स, मतलब ऐसा नहीं है प्लेन में आप लोग भी ट्रेवल करते होंगे या बहुत लोग ट्रेवल कर रहे हैं प्लेन में, ठीक है। तो प्लेन में भी लोग जा रहे हैं लेकिन उन, उनकी संख्या कम है कंपेरेबल टू रेलवेज और कंपेयर टू अगर हम रोड करें तो। अब Transport तो रोड और रेलवे के द्वारा भी आपने मालगाड़ी देखी होगी, मालगाड़ी में पूरा सामान भर देते हैं और वो गाड़ी जाती रहती है। या अगर आप लोग देखेंगे तो बड़े-बड़े ट्रक्स होते हैं हाईवे पे, वो सामान एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रहे हैं। तो बिल्कुल जब डोमेस्टिक लेवल पे चीजें होती है तो डोमेस्टिक लेवल पे रोड और रेलवेज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। लेकिन जब हम इंटरनेशनल लेवल पे चीजों को देखते हैं तब वहां ओशनिक या फिर एयरवेज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो majority of the population is still depending on the land transport, ठीक है। लैंड Transport पे सबसे ज्यादा पॉपुलेशन यहाँ पे ट्रैवल कर रही है।
अब वही बात है कि एंशिएंट टाइम में हम लोग देखते थे कि कच्चे रोड हैं, लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़े तो भैया अच्छे रोड बनने लग गए, मेटालिक रोड्स बनने लग गए। आप खुद देखते हैं रेलवेज आ गई, अंग्रेज आए, रेलवेज लेके आए। अब उन रेलवे में हमने इनोवेशन कर दिया। अब हम लोग बुलेट ट्रेन्स की बात कर रहे हैं, हम लोग मेट्रोज की बात कर रहे हैं, मेट्रोज हमारे इंडिया में हैं, और सुपरफास्ट ट्रेन्स की हम लोग बात करने लग गए। धीरे धीरे ये रोपवेज वगैरह आ गए जहां के हम गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा पाए। मतलब with the evident of technology हम देख रहे हैं कि ट्रांसपोर्ट में भी हम देख रहे हैं कि नई नई टेक्नोलॉजीज आ रही है। नई नई टेक्नोलॉजी के माध्यम से ये जो ट्रांसपोर्टेशन वाला सिस्टम है ये बहुत बेहतर बन रहा है। ये सिटीजन्स की, ये कंज्यूमर की डिमांड के अकॉर्डिंग यहाँ पे इनोवेशंस होने लग गए हैं। क्लियर है, ये चीज आपको समझ में आ गई है। लैंड ट्रांसपोर्ट का आपको एक बेसिक चीजें समझ में आ गई है। अब बारी आती है रोड ट्रांसपोर्ट की कि रोड ट्रांसपोर्ट पे अब हम स्पेसिफिकली बात करेंगे रोड ट्रांसपोर्ट को, ठीक है। आप ऐसी रोड्स देख रहे हैं यहाँ पे बहुत अच्छे से कि गाड़ियां जा रही है, ट्रक जा रहे हैं, ठीक। और ये तो आप डेली देखते हैं, आप अपने घर के भी बाहर निकलते होंगे तो रोड एक बहुत ऐसा एक माध्यम है, एक ऐसा ट्रांसपोर्ट है कि हम स्कूटी लेके कि मम्मी मैं पिज़्ज़ा लेके आ रहा हूँ आज, मम्मी मुझे ये लेके आना है, तो हम जा रहे हैं बाजार में कुछ खाने पीने का सामान ला रहे हैं, वो सामान खा पी रहे हैं, ये सारा काम चल रहा है, ठीक। India has one of the second largest road network in the world with a total length of about 50 lakh kilometer. India में सेकेंड लार्जेस्ट रोड नेटवर्क है। फर्स्ट किसका है ये आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन करेंगे, और ये आप कैसे मेंशन करेंगे आपको जिसको पता है वो बहुत अच्छी बात है, जिसे नहीं पता है तो हाथों को कष्ट देके गूगल पे आप लोग सर्च करेंगे, ठीक है। तो इंडिया में सेकेंड लार्जेस्ट रोड नेटवर्क है। रोड्स आज की तारीख में बहुत स्पीड से बन रहे हैं। About 85% of passenger and 70% of freight traffic are carried by roads every year. यहाँ पे ये बताया गया है कि 85% ऑफ द पैसेंजर, जो 85% जो हमारी जनसंख्या है वो रोड के थ्रू ट्रेवल कर रही है, और 70% जो गुड्स हमको इधर से उधर भेजना रहता है वो किससे हो रहा है, वो रोड के माध्यम से, वो इन ट्रक्स के माध्यम से हो रहा है। Clear? Road transport is relatively suitable for shorter distance travel. Road transport in modern sense was very limited in India before World War Second. अगर हमें छोटे डिस्टेंस पे ट्रेवल करना है तो हम रोड ट्रांसपोर्ट प्रेफर करते हैं, लेकिन अगर हमें लंबे डिस्टेंस पे जाना है तो बिल्कुल हम दूसरे ट्रांसपोर्ट पे जाएंगे। लाइक like मुझे अगर मुंबई से दिल्ली जाना है तो मैं या तो ट्रेन या फ्लाइट, इन दोनों चीजों में कंसिडर करूंगा। ऐसा नहीं कि लोग गाड़ी से नहीं जाते, लोग गाड़ी से भी जाते हैं, रोड्स अच्छे हो गए, लेकिन मोस्ट ऑफ द पैसेंजर, हम मोस्ट ऑफ द पैसेंजर की बात कर रहे हैं कि अगर किसी को मुंबई से दिल्ली जाना होगा तो वो या तो ये सोचेगा कि मैं ट्रेन में अपना रिजर्वेशन करवा लूं तो मैं ट्रेन से जाऊंगा, या मैं फ्लाइट की टिकट बुक कर दूं तो मैं प्लेन से जाऊंगा। लेकिन अगर वही शॉर्टर डिस्टेंस हम मुंबई से पुणे देखेंगे तो ये डिस्टेंस बहुत पास का है, तो यहाँ पे लोग रोड प्रेफर करेंगे, ठीक है, यहाँ पे लोग रोड प्रेफर करेंगे।
वहीं अगर दिल्ली से अगर हमको यूपी जाना है तो यूपी में अगर पास वाली जगह जाना है, लाइक आगरा, आगरा वगैरह में जाना है, आगरा जाना है, मेरठ जाना है, मथुरा जाना है, तो हम लोग रोड Transport प्रेफर करेंगे। वहीं अगर हमें दूर जाना है, लाइक वाराणसी वगैरह जाना है, तब हम सोचेंगे यार ट्रेन से चल दे क्या। तो मतलब शॉर्टर डिस्टेंस पे क्या हो रहा है, शॉर्टर डिस्टेंस पे रोड का बहुत बड़ा इस्तेमाल हो रहा है। ठीक, अब जो गुड्स वगैरह है, गुड्स वगैरह भी आपने देखेंगे हाईवेज बने और हाईवेज में बहुत भयंकर भयंकर ट्रक्स दौड़ते रहते हैं अपनी रफ्तार से, वो सामान को एक जगह से दूसरी जगह कैरी करते हैं। इसलिए भी रोड Transport थोड़ा सा ऐसा है क्योंकि चीपेस्ट चाहिए, सस्ता सस्ता पड़ता है। हम प्लेन में अगर दिल्ली से मुंबई अगर हम लोग सामान भेजेंगे, प्लेन में भेजेंगे तो हमें थोड़ा सा महंगा पड़ेगा, लेकिन वही सामान अगर हम रोड के द्वारा भेजेंगे तो हमें सस्ता पड़ेगा। ठीक है, तो एक इकोनॉमिकल वैल्यू भी आपको देखना है। अब रोड Transport हम ऐसे भी बात कर सकते हैं कि पहले कैसा था और आज कैसा है। पहले कच्चे सड़क हुआ करते थे, आजकल गांव में भी अगर आप लोग देखेंगे तो गांव में भी अब रोड पक्के होने लग गए। तो पहले रोड का इतना वो नहीं था, मतलब बारिश में पूरा कीचड़ हो जाता था, पूरे पैर कीचड़ में हो जाते थे, ठीक है, उतना ज्यादा रोड Transport और इतने ज्यादा ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम भी नहीं थे। लेकिन रोड डेवलप हुए देश आजाद होने के बाद, ये जब अंग्रेज आए तो उन्होंने थोड़ा सा रोड को डेवलप किया, ठीक, और उसके बाद में हमारी सरकारों ने मेहनत की। फिर जैसे जैसे रोड्स अच्छे बने वैसे वैसे ही ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम भी डेवलप होते गया। अब बसें बहुत ज्यादा चलने लगी, पहले कितनी कम बसें चलती थी, अब अगर आप निकलो तो आपको दो तीन चार बस तो मामूली सी बात है दिख जाएगी, ठीक है। तो जैसे जैसे रोड्स बने वैसे वैसे ट्रांसपोर्टेशन का सिस्टम भी यहाँ पे भी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होने लग गया। The first serious attempt was made in 1943 when Nagpur Plan was drawn. This plan could not be implemented due to lack of coordination among princely state and British India. अब यहाँ पे थोड़ा सा हिस्ट्री वाला बताया है कि ये जो रोड ट्रांसपोर्टेशन का है, ये रोड ट्रांसपोर्टेशन का कब से शुरू हुआ। तो ऐसा बताया कि 1943 में जब नागपुर प्लान बना था तो यहाँ पे रोड्स बनाने की बात की गई थी, लेकिन कुछ प्रिंसली स्टेट से जहाँ, जहाँ राजा महाराजा अपना रूल करते थे और कुछ एरिया ऐसा था जहाँ पे अंग्रेज लोग रूल करते थे, ठीक है, यहाँ पे जहाँ पे ब्रिटिश पार्लियामेंट का शासन था, जिसे हम ब्रिटिश इंडिया कहते हैं, जो कि आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा। तो प्रिंसली स्टेट वाला एरिया कम था, ब्रिटिश इंडिया वाला एरिया ज्यादा था। लेकिन वो रोड्स वगैरह तब वहां पे चीजें अच्छे से नहीं बन पाई क्योंकि वहां पे उस समय कोऑर्डिनेशन नहीं था। और अंग्रेजों का ऐसा भी मकसद नहीं था कि हमें एकदम बहुत वैसा करना है। अंग्रेज रोड क्यों बनाना चाहते थे? ताकि वो गुड्स इधर से उधर लेके जा सके, वो अपने फायदे के लिए, बेसिकली वो अपना फायदा देखने के लिए वो रोड्स वगैरह की बात करने लग गए थे। उनको इतना ज्यादा हमसे कहाँ लगाव था कि इन लोगों की भलाई करते, इतना होता तो वो बहुत कुछ अच्छा भी कर देते। तो वो बेसिकली अपने फायदे के लिए रोड्स बना रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं उसने हमारा फायदा किया है, ठीक।
Then after independence, 20 year road plan 1961 was introduced to improve the condition of roads in India. However, roads continue to concentrate in and around urban center. Rural and remote areas had least connectivity by road. फिर 20 ईयर प्लान्स बनाने लग गए, 5 ईयर प्लान्स बनते थे, लेकिन एक रोड के लिए अलग से प्लान बनाया गया कि हमें ऐसे रोड्स बनाना है, ऐसा करना है। लेकिन इंडिया में एक समस्या थी, जब देश आज़ाद हुआ तो आपको भी पता है भ्रष्टाचार वगैरह अच्छा एक चरम सीमा पे था। अगर हम ऐसे रोड्स बनवा रहे हैं तो इन रोड्स पे वो ठेकेदार रुपए खा जा रहा है, सरकारें रुपए खा जा रही है, नीचे जो बाबू हैं वो बाबू रुपए खा जा रहे हैं। तो एक तो एक करप्शन वाला था, तो रोड इतने अच्छे से डेवलप नहीं हो पाए, टेक्नोलॉजी भी नहीं थी, और बेसिकली फिर जब रोड्स बने ना तो वो शहरों के पास में ज्यादा बनने लगे। कंपेरेबल अगर हम लोग देखें गांव के पास में या गांव वाले एरिया में रोड्स कम बनने लगे, लेकिन वही हम देखें तो शहरों में बहुत स्पीड से रोड्स बनने लगे। ठीक है, For the purpose and construction and maintenance of roads are classified as national highway, state highway, major district road, rural roads. ठीक है, तो यहाँ पे अब क्या हुआ, लेकिन जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़े, हम आज के सन को आप ध्यान करो, जैसे जैसे हम 2021, 22, 23 आप प्रेजेंट एरा की बात करो तो आज के तारीख में कितने ज्यादा रोड डेवलप हो गए। ऑल्दो जो हमारा प्रोसेस था वो स्लो था, लेकिन ओवर द ईयर इसने एक पेस पकड़ा, ओवर द ईयर एकदम स्पीड से रोड बनने लगे और इनका मेंटेनेंस अच्छे हो सके, क्योंकि इंडिया इतनी बड़ी कंट्री है, इतने ज़्यादा रोड्स हैं। अब इन रोड्स का मेंटेनेंस करना, इन रोड पे देखना, तो इन रोड को क्लासिफाई कर दिया कि national highway, state highway, major district road और रूरल रोड्स, इनमें क्लासिफाई कर दिया ताकि इनका मेंटेनेंस हो सके। इनका मेंटेनेंस करने के लिए अलग अलग बॉडीज है, लाइक नेशनल हाईवे का मेंटेनेंस एक अलग बॉडी कर रही है, स्टेट हाईवे का मेंटेनेंस एक अलग बॉडी कर रही है, डिस्ट्रिक्ट रोड का मेंटेनेंस एक अलग बॉडी कर रही है। तो ऐसा करके इनको क्लासिफाई किया गया ताकि इनका मेंटेनेंस हो सके। हमारा मकसद ये नहीं कि रोड बना के भूल जाओ, रोड बनाने के बाद में उस रोड का मेंटेनेंस भी तो करना पड़ेगा, तो वो मेंटेनेंस कैसे होगा, तो इसलिए या कंस्ट्रक्शन कैसे होगा। मान लो यहाँ पे मध्य प्रदेश है, यहाँ पे उत्तर प्रदेश है। अब अगर रोड बनाना है तो मध्य प्रदेश की सरकार तो बोल सकती है कि हम उत्तर प्रदेश में, हम उत्तर प्रदेश से कनेक्टिंग रोड क्यों बनाएं, यहाँ पे बीजेपी की सरकार है या कांग्रेस की सरकार है, ऐसा मान लो, तो यहाँ पे कोऑर्डिनेशन नहीं होगा ना। तो जब कोऑर्डिनेशन वाली बात आई, रोड बनाने की बात आई, मेंटेनेंस की बात आई, तो इस तरीके से क्लासिफाई किया गया। जो रोड अलग अलग स्टेट से होके गुजर रहा है उसको नेशनल हाईवे का करार दे दिया गया, उसे नेशनल हाईवे बोला गया, ताकि यहाँ पे सेंट्रल जो अथॉरिटी है वो ध्यान रखेगी कि इस स्टेट से यहाँ पे आया, इस स्टेट से यहाँ पे आया, तो ये लोग ध्यान रखेंगे। लेकिन कुछ रोड्स ऐसे हैं जो सिर्फ स्टेट के अंदर ही हैं, तो उन्हें स्टेट हाईवे बोला गया। ठीक है, और इस तरीके से फिर इनका मेंटेनेंस पे भी ध्यान रखा गया। क्लियर है, ये वाली चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है।
अब हम बात करेंगे नेशनल हाईवे की। एक एक करके हम इनका क्लासिफिकेशन को समझेंगे, national highway, state highway, district road, एक एक करके अब हम क्या करेंगे, हम इनके क्लास, क्लासिफिकेशन को हम यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले national highway, the main roads which are constructed and maintained by the central government are known as national highways. These are meant for interstate transport and movement of defensemen and material in strategic areas. They also connect the state capital, major cities, important ports, railway junctions, etc. The length of national highway has increased from 19,700 kilometer in 1951 to 1 lakh के something, ठीक है, 1 lakh kilometers in 2016. The national highway constitute only 2% of total road length but carry 40% of the road traffic. आप ये इमेज को ध्यान से देखो, ऐसे आपने देखा होगा बड़े बड़े हाईवेज रहते हैं जहाँ पे ट्रक्स दौड़ रही हैं, गाड़ियां दौड़ रही हैं, ये होते हैं नेशनल हाईवे। अब नेशनल हाईवे में बेसिकली क्या होता है, नेशनल हाईवे में ये होता है कि अलग-अलग स्टेट, इनको सबसे पहले एक सेंट्रल गवर्नमेंट इन्हें मॉनिटर करती है। इन्हें कौन मॉनिटर कर रहा है, इन्हें मॉनिटर करती है सेंट्रल गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट में भी अभी एक अथॉरिटी आएगी, वो इन्हें मॉनिटर करेगी, लेकिन सेंट्रली अथॉरिटी है। ये क्या कर रही है, अलग-अलग स्टेट को कनेक्ट कर रही है। मान लो यहाँ पे एमपी है, यहाँ पे यूपी है, फिर यहाँ पे हम दिल्ली ले लेते हैं, यहाँ पे मैं राजस्थान ले लेता हूं, ठीक है। तो अब ये एक रोड है जो राजस्थान से ऐसे होते हुए ऐसे ऐसे घूम के और वापस ऐसे गया है, तो ये अलग-अलग स्टेट से अलग-अलग जगह से गुजर रहा है, तो इसे हम क्या, इसे हम नेशनल हाईवे बोल देंगे। ये नेशनली इंपॉर्टेंट रोड है, ठीक है। साथ ही साथ क्या हो रहा है, ये जो नेशनल हाईवे होते हैं ये बड़ी-बड़ी सिटीज को कनेक्ट करते हैं। बड़ी-बड़ी सिटीज को क्यों कनेक्ट करते हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं यहाँ पे ये जो ट्रांसपोर्ट, ये जो ट्रक वगैरह दौड़ रहे हैं, ये इंडस्ट्रीज के पास में अपना सामान पहुंचाएंगे। बड़ी-बड़ी सिटीज में सबसे ज्यादा ट्रैफिक होता है, तो जितने भी इंपॉर्टेंट सिटीज है लाइक दिल्ली को लखनऊ, लखनऊ को भोपाल, भोपाल से जयपुर, ठीक है, या भोपाल से मुंबई, दिल्ली टू मुंबई, मुंबई टू बेंगलुरु, ये जो मेजर सिटीज को कनेक्ट कर रहे हैं, जो अलग-अलग स्टेट्स को कनेक्ट कर रहे हैं, उन्हें हम नेशनल हाईवे कहते हैं, ठीक है। ये चीज समझ में आई आपको। और हम देख रहे हैं कि नेशनल हाईवे बहुत कम है, देखा जाए तो 2% ही है पूरे देश में रोड की मात्रा में, लेकिन 40% of the traffic national highway से गुजरता है, ठीक है। जितना भी रोड का ट्रैफिक है, जितना भी इंडिया में ओवरऑल ट्रैफिक है, उसमें 40% जो ट्रैफिक है वो सिर्फ और सिर्फ नेशनल हाईवे का है। और इनका रोड में कंट्रीब्यूशन देखें, ठीक है, अगर हम देखें कि कितने परसेंट नेशनल हाईवे, तो मान लो हम ऐसा बोलेंगे कि रोड में इनका सिर्फ 2% कंट्रीब्यूशन है, लेकिन ट्रैफिक में क्या होता है, ट्रैफिक में 40% ट्रैफिक यहां से गुजरता है। ये क्या बता रहा है कि लोग अलग स्टेट का मूवमेंट, अलग-अलग अलग-अलग स्टेट में मूवमेंट हो रहा है, साथ ही साथ अलग-अलग स्टेट से सामान भी पहुंचाया जा रहा है। लाइक लखनऊ से भोपाल सामान आ रहा है, लाइक कोलकाता से लखनऊ सामान जा रहा है, लाइक पटना से लखनऊ सामान जा रहा है, तो ये ट्रक्स के जरिए सामान जा रहा है। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा हमें ट्रैफिक, यहाँ पे सबसे ज्यादा हमें गाड़ियां, यहाँ पे सबसे ज्यादा हमें ट्रक्स दौड़ते हुए दिखते हैं। क्लियर? ये चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है।
Then अब नेशनल हाईवे को कौन मेंटेन करता है? The National Highway Authority of India, the NHAI was operationalised in 1915 in 1995। It is an autonomous body under Ministry of Surface Transport. It is entrusted with responsibility of development, maintenance and operation of national highway. This is an apex body to improve the quality of road design as national highways. ठीक है, अब इस पे कौन ध्यान रखेगा, नेशनल हाईवेज पे नजर कौन रखेगा? तो National Highways Authority of India ध्यान रखेगी। ये सेंट्रल लेवल बॉडी है, ध्यान रखो, नेशनल हाईवे को सेंट्रल गवर्नमेंट मेंटेन करती है, मतलब ये सेंट्रल लेवल बॉडी है। ये जो एनएचएआई है ये सेंट्रल लेवल बॉडी है, ध्यान रखती है कहाँ हाईवे बनाना है, इनको मेंटेन करना है, क्या हो रहा है, ये सारी चीजें ये बॉडी ध्यान रखती है। ठीक है, एक अलग से सेपरेट बॉडी इसलिए बना दी कि सरकार क्या काम करेगी। ठीक है, ये जो मिनिस्ट्री है, जो अलग अलग जो सरकार की मिनिस्ट्री है ट्रांसपोर्टेशन की, रोड्स वगैरह की, ये कितना ध्यान रखेगी, इसलिए इन मिनिस्ट्रीज के अंदर एक बॉडी बना दी गई है एनएचएआई। ये बॉडी का काम ये है कि भैया तुम सिर्फ रोड वगैरह का देखो क्या है क्या नहीं है, तुम सिर्फ नेशनल हाईवे का देखो, रोड भी नहीं, पर्टिकुलरली नेशनल हाईवेज का देखो कि उनका मेंटेनेंस पे ध्यान दो, कहाँ बनना चाहिए कहाँ नहीं बनना चाहिए उस पे ध्यान दो। ठीक है, सो एक ये बॉडी बना दी गई है। क्लियर, ये वाली चीज आपको क्लियर हो गई है। <coughs> अब हम बात करेंगे स्टेट हाईवे की। अब स्टेट हाईवे का क्या होगा? स्टेट हाईवे बेसिकली ये होगा कि ये स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा मेंटेन किया जाएगा और ये बेसिकली जो स्टेट कैपिटल है, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है, उनसे कनेक्ट करेगी। These roads are connected to national highway, these constitute 4% of total length in the country. अब ऐसा समझते हैं हम स्टेट हाईवे को कि आप ये समझो कि ये मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश का कैपिटल क्या है? भोपाल। भोपाल, भोपाल में क्या है? भोपाल में Magnet Brains का ऑफिस है। ठीक है, सो हम देख रहे हैं कि मान लो ये मध्य प्रदेश है, ऐसा ही समझ लो मैं एक स्क्वायर शेप में बना रहा हूं, ये मध्य प्रदेश है पूरा, एक सेकेंड, ये है पूरा मध्य प्रदेश। अब इस मध्य प्रदेश में यहाँ है मान लो भोपाल, और हर राज्य में, हर स्टेट में छोटी-छोटी डिस्ट्रिक्ट होती है, जैसे यहाँ पे बहुत छोटी-छोटी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, लाइक हरदा, लाइक हरदा, होशंगाबाद, मैं होशंगाबाद, ग्वालियर, ग्वालियर। अब स्टेट हाईवे क्या होगा? स्टेट हाईवे ये होगा कि जो बेसिकली जो कैपिटल है, इस कैपिटल को अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट से जोड़ रहा है, वो हो गया स्टेट हाईवे। अब ये जो स्टेट हाईवे हैं ये बेसिकली नेशनल हाईवे से कनेक्ट, कनेक्ट भी होते हैं, क्योंकि इस जो मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में नेशनल हाईवे भी जाएगा, ठीक है, मध्य प्रदेश में नेशनल हाईवे भी जाएगा, तो ये नेशनल हाईवे से कहीं ना कहीं कनेक्ट होते हैं। मान लो कि यहाँ से नेशनल हाईवे गया है, मैं मान लूँ कि यहाँ से भोपाल के पास से यहाँ पे क्या हो रहा है, नेशनल हाईवे गया है, तो इस नेशनल हाईवे पे ये स्टेट, अ, स्टेट हाईवे यहाँ जाके कनेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, ये चीज समझ में आई? कुछ इस तरीके से समझो, और बेटर क्लैरिटी के लिए मैं आपको ऐसा बता देता हूं कि मान लो ये नेशनल हाईवेज हैं, ठीक है, ये एक नेशनल हाईवे है, इसको मैंने लिख दिया नेशनल हाईवे। ये नेशनल हाईवे जा रहे हैं। अब यहीं पे क्या हो रहा है, पास पास में स्टेट हाईवेज, स्टेट हाईवेज आके इनको कनेक्ट करते हैं। ये हो गया स्टेट हाईवेज, ये हो गया स्टेट हाईवे। जो स्टेट हाईवे है वो नेशनल हाईवे में कनेक्ट करते हैं। फिर स्टेट हाईवे में कौन सी रोड कनेक्ट करती है? स्टेट हाईवे में कनेक्ट करती है जो छोटे-छोटे जो डिस्ट्रिक्ट रोड्स होते हैं वो स्टेट हाईवे में कनेक्ट करते हैं। ये छोटे-छोटे ये डिस्ट्रिक्ट रोड है, डिस्ट्रिक्ट रोड्स हैं वो स्टेट हाईवे में कनेक्ट करते हैं। और डिस्ट्रिक्ट में कौन से रोड कनेक्ट करते हैं? जो गांव वाले रोड हैं वो एक डिस्ट्रिक्ट में आ जाते हैं, ठीक है। सो हम क्या देखते हैं कि जो गांव वाले रोड है, ये जो गांव वाले रोड है ये रूरल रोड्स यहाँ पे आके कनेक्ट करते हैं, रूरल रोड्स यहाँ पे आके कनेक्ट करते हैं। तो सपोज करो कि मध्य प्रदेश है, तो मध्य प्रदेश में बिल्कुल नेशनल हाईवे होगा। तो मान लो कि यहाँ पे एक, यहाँ पे ये भोपाल है, ठीक है। तो भोपाल, आप ऐसा समझो इसको कि भोपाल है, यहाँ पे छोटी छोटी डिस्ट्रिक्ट है, लाइक मैंने बताया हरदा, होशंगाबाद, ग्वालियर, ये ये मध्य प्रदेश की डिस्ट्रिक्ट्स है, है ना। ये चीजें तो आप समझते हैं कि डिस्ट्रिक्ट क्या होता है। तो यहाँ पे मध्य प्रदेश में क्या हो रहा है, एक नेशनल हाईवे गया है भोपाल से, भोपाल से एक नेशनल हाईवे गया है। अब यहाँ पे हरदा से कोई नेशनल हाईवे नहीं गया है, होशंगाबाद से मान लो कोई नेशनल हाईवे नहीं गया है, लेकिन हरदा से भोपाल के लिए तो रोड होगा, तो वो ऐसे जाके कुछ इस तरीके से, इस तरीके का रोड होगा। मैं बताता हूं आपको, जैसे यहां से कोई रोड गया होगा, ये हरदा से होशंगाबाद, होशंगाबाद से भोपाल, और यही रोड कहां मिल जाएगा, यही रोड जाके नेशनल हाईवे पे मिल जाएगा। तो स्टेट हाईवे वो होते हैं जो बेसिकली सिर्फ स्टेट को कनेक्ट करते हैं, स्टेट की कैपिटल को और स्टेट की मेजर डिस्ट्रिक्ट्स को कनेक्ट करते हैं, और ये स्टेट हाईवे के रोड सीधे नेशनल हाईवे से मिल जाते हैं। क्लियर? ये वाली चीज समझ में आ गई, ये वाली चीज आपको यहाँ पे क्लियर हो गई है। तो जो स्टेट हाईवे है वो बेसिकली 4% ऑफ द रोड्स होते हैं, लेकिन वहां पे भी अच्छा खासा ट्रैफिक हमें देखने को मिलता है। अब डिस्ट्रिक्ट रोड हो गए। These roads are connecting link between district headquarters and the other important nodes in the district. They account for 14% of total length of road. जो डिस्ट्रिक्ट रोड्स होते हैं, जो मेन जो डिस्ट्रिक्ट होती है, लाइक इंदौर एक डिस्ट्रिक्ट है, लाइक ग्वालियर एक डिस्ट्रिक्ट है, आप किसी डिस्ट्रिक्ट में रह रहे हो तो उस डिस्ट्रिक्ट में आप नहीं देखते कि बहुत सारे गांव के रोड आते हैं। लाइक एक डिस्ट्रिक्ट है तो उस उस डिस्ट्रिक्ट में अलग-अलग गांव कनेक्ट होंगे, अलग-अलग गांव उस मेन जो डिस्ट्रिक्ट का जो हेडक्वार्टर है वहां पे अलग-अलग रोड्स कनेक्टेड होंगे। ये रोड्स को हम क्या बोलेंगे, डिस्ट्रिक्ट रोड्स बोलेंगे कि एक डिस्ट्रिक्ट में जो रोड्स हैं, छोटे-छोटे रोड्स हैं जो मेन उस डिस्ट्रिक्ट के सेंटर को कनेक्ट कर रहे हैं, वो हो गया डिस्ट्रिक्ट रोड्स। Then रूरल रोड्स, ठीक है। These roads are vital for providing links to rural areas. About 80% of total length in India are categorized are rural roads. This is a regional variation in the density of rural roads because they are influenced by the nature of the terrain. अब रूरल रोड्स वो होते हैं जो हम गांव के रोड्स देखते हैं, जो एक गांव को दूसरे गांव को कनेक्ट करते हैं, उन्हें हम कहते हैं रूरल रोड्स, ठीक है। ये जो गांव वाले रोड है, पहले रोड कुछ इस तरीके से हुआ करते थे, लेकिन अब दिन पर दिन थोड़ी सी स्थिति सुधरती जा रही है, तो ये जो कच्चा रोड है इसी को ये लोग पक्का रोड करने में लगे हैं। आज भी हमें ये दृश्य देखने को मिलता है, ऐसी बात नहीं कि आज सिर्फ यही यही रोड देखते हैं, आज भी इंडिया में बहुत सारी जगह है जहां रोड्स नहीं बने हैं, तो इन्हें सरकार बना रही है, लेकिन कोशिश ये है कि ये जो कच्चे रोड है इनको पक्के रोड में कन्वर्ट किया जाए, ठीक है, समझ में आ गया। तो इसका एक छोटा सा लुक हम ऐसे लेते हैं यहाँ पे, फिर एक टाइप का रोड और बच गया है वो भी बताऊंगा। एक क्विक रोड, क्विक लुक हम ऐसे देखते हैं कि जो नेशनल हाईवे है, नेशनल हाईवे को कौन मेंटेन कर रहा है? नेशनल हाईवे को मेंटेन कर रही है सेंट्रल गवर्नमेंट। नेशनल हाईवे को मेंटेन करती है सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट। और सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर जो बॉडी है national national highway authority of NHAI, national highway authority of India, इस ये इस रोड को मेंटेन करती है। यहाँ पे हमें सबसे ज्यादा ट्रैफिक देखने को मिलता है, सबसे ज्यादा ट्रैफिक हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, और ये सिर्फ टू परसेंट है, टू परसेंट ही है सिर्फ नेशनल हाईवे, ठीक है, ये सिर्फ दो परसेंट है। फिर इसके बाद में आते हैं स्टेट हाईवे। स्टेट हाईवे में हम क्या देखते हैं? स्टेट हाईवे में हम ये देखते हैं कि इन्हें कौन मेंटेन करता है, इन्हें मेंटेन करती है राज्य की सरकार है, that is state government. State government इन्हें मेंटेन करती है, स्टेट गवर्नमेंट। यहाँ पे भी अच्छा खासा ट्रैफिक होता है, बट नेशनल हाईवे से कम ट्रैफिक होता है, ठीक है। तो लेस देन नेशनल हाईवे मैंने यहाँ लिख दिया, ट्रैफ लेस देन नेशनल हाईवे, यहाँ पे मैंने ट्रैफिक लिख दिया। और ये जो है ये total four percent of the roads है, ये जो है ये टोटल, ये total four percent of the roads है, total four percent of the roads है। फिर आता है क्या? फिर आता है डिस्ट्रिक्ट हाईवेज, ठीक है, इसके डिस्ट्रिक्ट रोड्स आता है, सॉरी डिस्ट्रिक्ट हाईवे नहीं, फिर आता है district roads, district district road. अब ये जो डिस्ट्रिक्ट रोड्स होते हैं, डिस्ट्रिक्ट रोड्स, ये क्या करते हैं, ये जो डिस्ट्रिक्ट है उस डिस्ट्रिक्ट, उस डिस्ट्रिक्ट को किससे करते हैं, उस डिस्ट्रिक्ट को जो छोटे-छोटे गांव हैं उनसे कनेक्ट करते हैं। और ये होता है टोटल 12% के आसपास, 12% के आसपास यहाँ पे बारह परसेंट के आसपास डिस्ट्रिक्ट रोड्स है टोटल पूरे इंडिया में। फिर आते हैं रूरल रोड्स, ठीक है। ये जो रोड्स हैं ये बेसिकली गांव को कनेक्ट करते हैं एक दूसरे गांव से, ठीक है। ये जो गांव में रहने वाले, जो गांव के रोड्स हैं उन्हें बोलते हैं। ये बेसिकली है 80 परसेंट और यहाँ पे होता है सबसे कम ट्रैफिक, यहाँ पे होता है सबसे कम ट्रैफिक, यहाँ पे हमें सबसे कम ट्रैफिक देखने को मिलता है, क्योंकि आपको भी पता है इंडिया में आज भी हम देखते हैं तो सबसे ज्यादा आबादी गांव में रहती है, गांव में और लोग भी कम रहते हैं, मतलब गांव में आबादी बहुत ज्यादा है तो इसलिए रोड भी ज्यादा है। और क्या होता है गांव में इतने ज्यादा वो कहाँ है, गांव में ना ट्रक जाएगा ना इतनी सारी चीजें होती है, वहां कोई इंडस्ट्री वगैरह तो है नहीं ना। गांव के गांव के लोगों के पास, कुछ लोगों के पास पैसा होता है, कुछ लोगों के पास इतना पैसा नहीं होता है, तो वहां पे कार बाइक, वहां पे कार वगैरह देखने हमें बहुत कम देखने को मिलती है। वहां पे बाइक्स हो गया या ऑटो रिक्शा हो गया, ये सारी चीजें हमें देखने को ज्यादा मिलती है। कार के कंपैरिजन में हमें बाइक देखने को मिलेगी और बाइक से थोड़ा ट्रैफिक कम होता है कंपेरेबल कार या ट्रक्स देखेंगे तो यहाँ हमें सबसे कम ट्रैफिक देखने को मिलता है। फिर डिस्ट्रिक्ट रोड्स में, फिर कहाँ पे, फिर हम देखते हैं फिर स्टेट गवर्नमेंट में, फिर मतलब स्टेट हाईवे में एंड then national highway में। क्लियर है? ये वाली चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है, ये वाली चीज आपको यहाँ पे क्लियर हो गई है। इसके बाद में हम किसके बारे में बात करेंगे, हम बात करेंगे अदर रोड्स, जो अलग-अलग और भी कुछ रोड्स हैं, national highway, state highway, district roads और जो गांव वाले रोड्स होते हैं उनको छोड़ के कुछ हमें अदर रोड्स के बारे में भी बात करनी है। हम उनको जो बॉर्डर रोड जो होते हैं या जो इंटरनेशनल हाईवे होते हैं हम उनके बारे में बात करेंगे। The Border Road Organization BRO was established in May 1960 for accelerating economic development and strengthening defense preparedness through rapid and coordinated improvement of strategically important roads along the northern along the northern and northeast boundary of the country. हम देखते हैं कि कुछ रोड्स ऐसी, ऐसी होती हैं जो बहुत ही स्ट्रेटेजिकली और डिफेंस वाली होती है, ठीक है। तो इन्हें बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन डेवलप करता है। लाइक हम लोग देखते हैं कि कश्मीर में कुछ रोड्स ऐसी होती है जहाँ पे सिर्फ मिलिट्री वाले जा सकते हैं, तो इन्हें बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन डेवलप करता है। चाहे आप नॉर्थ ईस्ट में देख लो, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे दूसरी कंट्रीज है लाइक म्यांमार है, ऊपर चाइना है, या हम लोग जम्मू एंड कश्मीर में देख लो, इस साइड पाकिस्तान है, इस साइड चाइना है। तो ये जो कुछ रोड्स होती है इनको कौन डेवलप करता है, इनको बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन डेवलप करता है। यहाँ पे ना ही, यहाँ पे कोई सरकार का भी रोल नहीं है, यहाँ पे basically border road organisation develop करता है क्योंकि ये स्ट्रेटेजिकली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है हमारे लिए, ठीक है। तो ये वाली चीज समझ में आई आपको कि कुछ बॉर्डर, बॉर्डर रोड्स आप यहाँ पे समझ गए हैं, और कुछ इंटरनेशनल हाईवेज भी होते हैं कि कई बार इंडिया का रोड पाकिस्तान में जा रहा है तो उनको भी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन इन सारी चीजों को ध्यान देता है। यहाँ पे ऑल्दो सेंट्रल गवर्नमेंट का रोल रहता है मतलब, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट का कोई काम नहीं है, लेकिन ये रोड्स अलग होते हैं, यहाँ पे लोग, आम लोग नहीं जा सकते ना। आप ऐसा नहीं कि आज मेरा पाकिस्तान जाने का मन है तो स्कूटी पे बैठे और पाकिस्तान निकल गए, ऐसा नहीं होगा ना। यहाँ पे ये मिलिट्री वालों के लिए होते हैं, अगर कोई गुड्स इधर उधर भेजना है तो उसके लिए होते हैं। तो ये कुछ स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट रोड्स होते हैं जिन्हें बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन स्टैब्लिश करता है, जिन्हें बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन इन पे ध्यान देता है, जो कि 1960 में बना था border road organisation. It is a premier multi-phase construction agency. It has constructed roads in high altitude mountains terrain, joining Chandigarh with Manali, that is Himachal Pradesh, and Leh Ladakh. This road runs at the altitude of 4,270 meter above the mean sea level. Apart from the construction and maintenance of roads in strategically sensitive areas, the BRO also undertakes snow clearance in high altitude area. International highway are meant to promote the harmonious relationship with the neighboring countries by providing effective links with India. ठीक है, तो ये जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ये रोड्स बनाती भी है और साथ में हम देखते हैं कि ठंड के टाइम में क्या होता है कि यहाँ पे स्नो आ जाता है तो स्नो को हटाओ, स्नो क्लियरेंस है। और जैसे चंडीगढ़ से लेह लद्दाख, मतलब चंडीगढ़ से मनाली तक का रोड है, तो ये लोग बनाते हैं। जो माउंटेन्स वाले रोड्स होते हैं ना, वहाँ पे किसी के बस की बात नहीं होती, तो ये लोग अपना रोड्स बनाते हैं। ठीक है, सो यहाँ पे रोड्स बनते हैं। क्लियर, समझ में आ गया। साथ ही साथ इन रोड्स को मेंटेन करना, यहाँ पे बर्फबारी हो गई तो उस बर्फ को क्लियर भी करना, सारा काम बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का रहता है। क्लियर है, समझ में आ गया। अब आपको एक आध चीज और समझनी है जो कि मैं मिस कर गया हूं और मुझे याद आ गया, दैट इज गोल्डन क्वाड्रिलेटरल। जब हम लोग नेशनल हाईवे पढ़ रहे थे तो मुझे आपको गोल्डन क्वाड्रिलेटरल के बारे में बताना था। कुछ रोड सरकार ऐसी बनाती है जो कि उन लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, गुड्स वगैरह के लिए इंपॉर्टेंट होता है, लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो ऐसे ही एक गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, यहाँ ये जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल है ये क्या है, ये बेसिकली चार जो मेजर सिटीज है, कौन कौन सी, दिल्ली, यहाँ पे हो गया दिल्ली, यहाँ पे है मुंबई, दिल्ली, मुंबई, यहाँ पे नीचे हम देखेंगे तो चेन्नई, चेन्नई, और यहाँ पे कोलकाता। ठीक है, यहाँ पे कोलकाता है। तो ये जो गोल्डन क्वाड्रिलेटर है, ये जो मेजर सिटीज है, लाइक दिल्ली को मुंबई से कनेक्ट किया, मुंबई को चेन्नई से कनेक्ट किया, चेन्नई को कोलकाता से कनेक्ट किया और कोलकाता को दिल्ली से कनेक्ट किया। तो ये जो मेजर सिटीज है इनको ये कनेक्ट कर रहा है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, जो मेजर सिटीज है, क्योंकि यहाँ पे दिल्ली से मुंबई जाने वाले लोग बहुत हैं, मुंबई से चेन्नई जाने वाले लोग बहुत हैं, चेन्नई से कोलकाता, कोलकाता से दिल्ली जाने वाले लोग बहुत हैं। अब ऐसा नहीं है चेन्नई से जैसे कोलकाता रोड जा रहा है तो यहाँ पे जो मेजर और भी जो छोटे जो और भी जो सिटीज हैं वो और भी सिटीज यहाँ पे आएंगी जो इंपॉर्टेंट सिटीज हैं। या दिल्ली से, या हम देखें दिल्ली से मुंबई रोड जा रहा है तो इसमें जो बीच में जो इंपॉर्टेंट सिटीज पड़ती है वो सिटीज के थ्रू ये रोड जा रहा है। तो बेसिकली ये मेजर सिटीज को कनेक्ट कर रहा है। यहाँ पे सबसे ज्यादा ट्रेड भी हम देखें तो यहाँ पे बहुत ज्यादा इंडस्ट्रीज है, तो ट्रक्स वगैरह सामान ले लेके दौड़ते हैं और लोग, लोग भी जाते हैं, लाइक मुंबई से चेन्नई जाना है या चेन्नई से कोलकाता जाना है तो सीधा रोड है, अच्छा रोड है तो उससे चले जाते हैं। ये जो बेसिकली ये वाला जो रोड है ये फोर या सिक्स लेन रोड है, मतलब बहुत चौड़ा वाला रोड है, तो यहाँ पे मूवमेंट आसानी से हो सके। क्लियर है, वैसे ही मुझे आपको एक और चीज बतानी थी, नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर है जो कि जम्मू एंड कश्मीर से, जो कि इंडिया में सबसे टॉप पे जम्मू एंड कश्मीर से, जम्मू एंड कश्मीर से नीचे साउथ में कन्याकुमारी तक कनेक्ट करता है, ठीक है, कन्याकुमारी तक कनेक्ट करता है, कन्याकुमारी तक कनेक्ट करेगा। यहाँ गुजरात में ये हो गया नॉर्थ साउथ कॉरिडोर कि इंडिया के एक जो सबसे ऊपर का जो टॉप है और जो सबसे साउथ में जो साउथ वाला पॉइंट है उन दोनों को कनेक्ट कर रहा है। ये भी अच्छा चौड़ा रोड है, इसमें बहुत सारी इसमें बहुत सारी चीजें, बहुत सारे इंपॉर्टेंट सिटीज इसमें आती है, बहुत सारी सिटीज इस बीच में आएगी। जम्मू एंड कश्मीर को कन्याकुमारी से कनेक्ट करना मतलब बीच में बहुत सारी सिटीज आएगी ना, तो बहुत सारी सिटीज इस रोड पर पड़ती है और ये रोड भी बहुत इंपॉर्टेंट है ट्रेडिंग के पर्पज से और लोगों के लिए भी, ठीक। साथ ही साथ हमने ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर भी हम देखते हैं जो कि पोरबंदर से आसाम में सिलचर तक, ठीक है, यहाँ पे पोरबंदर से यहाँ सीधा आसाम में सिलचर तक, ठीक है, आसाम, आसाम में, ठीक है। सो यहाँ पे क्या है, ये ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर भी है, तो नॉर्थ साउथ कॉरिडोर और ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर आपको ध्यान रखना है, ये वाली पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, north south corridor and east west corridor, ठीक। अब एक चीज जो आपको ये ध्यान रखना है, जो आपको सर्च करना है, जो आपका होमवर्क है, ये आपको क्योंकि कई बार कॉम्पिटिटिव में भी पूछा जाएगा, क्लास ट्वेल्थ लेवल पे भी पूछा जा सकता है, मैं आपको बता रहा हूं कि नॉर्थ साउथ कॉरिडोर और ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर का इंटरसेक्शन कहां होता है। ये जो इंटरसेक्शन वाला पॉइंट है, इस जगह का नाम क्या है, ये आपको गूगल करना है। मैं आपको बताने को तो बता दूं, लेकिन फिर आप क्या करोगे, आप भूल जाओगे। जब आप खुद गूगल करोगे तो आपको समझ में आएगा ये नॉर्थ साउथ कॉरिडोर और ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर का ये इंटरसेक्शन वाला पॉइंट, इंटरसेक्शन वाली जगह कौन सी है, ये जगह कौन सी है, ये आपको ध्यान रखना है। इस पे क्वेश्चन आते हैं कि इंटरसेक्शन वाली कौन सी, इस पे नहीं पूछेगा कि जम्मू एंड कश्मीर से कन्याकुमारी तक जा रहा है नहीं जा रहा है, वो ये पूछेगा कि इन दोनों का इंटरसेक्शन कौन से पॉइंट पे हो रहा है, ठीक, समझ में आ गया। सो ये वाली चीज भी आपको क्लियर हो गई है। I hope आपको सारी चीजें यहाँ पे समझ में आ गया होगा। रोड, अगर आपको ध्यान हो तो हमने प्रीवियस वीडियो में बात की थी लैंड Transport के बारे में, जिसमें कि मैंने आपको रोड Transport पे, मतलब लैंड Transport में ही रेल Transport आता है, लैंड Transport में रोड Transport आएगा, रेलवे Transport आएगा, पाइपलाइंस वगैरह आएंगे। तो हमने प्रीवियस वीडियो से लैंड Transport की स्टार्ट कर दिया था और हमने रोड्स की बात कर लिया था कि नेशनल हाईवे क्या है, स्टेट हाईवे क्या है, डिस्ट्रिक्ट रोड क्या है, ये सारी चीजों पे हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। सो अगर आपने वो वीडियोज नहीं देखे हो तो प्लेलिस्ट में जाके आप उन वीडियोज को चेक कर सकते हैं। अब रेल Transport बहुत ही ईजी टॉपिक है, बहुत ही सिंपल टॉपिक है। आपने कभी ना कभी ट्रेन में सफर किया ही होगा और मान लीजिए अगर कोई आज तक ट्रेन में नहीं बैठा तो उसने ट्रेन को देखा तो होगा, ऐसा तो होगा नहीं कि आप लोगों ने ट्रेन को नहीं देखा है। और मोस्ट प्रोबेबली बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ट्रेन में बैठ के उसका सफर भी किया होगा।
अब आप ट्रेन में ये भी देखते हो कि मालगाड़ी वगैरह भी होती है, एक ट्रेन तो वो होती है जिसमें कि पैसेंजर्स बैठ के जा रहे हैं, दूसरी ट्रेन आप मालगाड़ी देखते हो कि जिसमें गुड्स सप्लाई हो रहे हैं, गुड्स हम सामान भर के एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जा रहे हैं, ठीक है। Indian rail, Indian railway network is one of the longest in the world. It facilitate the movement of both freight and passenger and contributes to the growth of the economy. ये यहाँ पे गुड्स का भी मूवमेंट होता है और पैसेंजर्स का भी वो होता है, और it is one of the longest, ठीक है। इंडिया का रेल नेटवर्क बहुत ही बड़ा है, वर्ल्ड में हमारी रैंकिंग आती है कि हमारे यहाँ रेल नेटवर्क बहुत ज्यादा बड़ा है। और इंडियन इकोनॉमी में इंडियन रेलवे का बहुत बड़ा हाथ है क्योंकि लोग भी इससे ट्रेवल कर रहे हैं। साथ ही साथ क्या हो रहा है, गुड्स के लिए भी एक ये सस्ता है। अगर हम प्लेन से सामान भेजें, लाइक दिल्ली टू मुंबई हमें सामान भेजना है तो थोड़ा महँगा पड़ेगा, लेकिन हम वहीं ट्रेन वगैरह से भेज देंगे तो हमें थोड़ा सस्ता पड़ेगा। तो चीपेस्ट भी है, लोगों को ट्रेवल करने में भी कम रुपए में। अगर वही मुझे मुंबई से दिल्ली की टिकट करवाना होगा तो मैं कम रुपए में चल जाऊंगा। अगर मैं कार से भी जाऊंगा तो मुझे डीजल पेट्रोल के रुपए ज्यादा देने पड़ेंगे, फिर कार ड्राइव करो उसकी अलग पंचायत होगी, और प्लेन में जाऊंगा तो और ज्यादा रुपए लगेंगे। ऐसे देखा जाए तो जो रेलवे वाला जो मोड है वो सबसे ज्यादा चीपेस्ट है, हम बहुत सस्ते में बहुत दूर दूर जगह जा सकते हैं, हम अच्छा खासा ट्रैवल कर सकते हैं। क्लियर है, ये वाली चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। Indian Railway was introduced in 1853 when a line was constructed from Bombay to Thane, covering a distance of 34 kilometer. Indian Railway का इंट्रोडक्शन कब हुआ है, ये आपके एमसीक्यू के पर्सपेक्टिव से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके कॉम्पिटिटिव के पर्सपेक्टिव से ये वाली चीजें इंपॉर्टेंट है। इंडियन रेलवे का इंट्रोडक्शन हुआ है 1853 में, 1853 में इसका इंट्रोडक्शन हुआ है और ये जो टोटल जो लेंथ का बना था वो 34 किलोमीटर का बना था इनिशियली। बॉम्बे से लेके थाने तक ये बना था। आज भी है थाने रेलवे स्टेशन, जब आप बॉम्बे जाते हो, मतलब अब तो ये पूरा मुंबई में आने लग गया, लाइक हम कल्याण, then दादर, थाने, ऐसे करके बहुत सारे स्टॉप है, है ना मुंबई में। सो अब तो ऐसा लगता है कि हम पूरा मुंबई ही जी है ये, लेकिन ये पहला, पहली जगह कहाँ पे पहली बार ट्रेन कहाँ पे चली थी 1853 में, बॉम्बे से लेके थाने तक, and that too of 34 kilometre. It is very helpful for your competitives, इसको आप अंडरलाइन करके रखें। क्लियर है? Now Indian Railway is the largest government undertaking in the country. The length of Indian Railway network was 67,368 kilometer as on 2019. ठीक है. It is a very, its very large size puts a lots of pressure on centralized railway management system. Thus in India, the railway system has been divided into 16 zone. अब जो इंडियन रेलवे है ये सबसे बड़ी गवर्नमेंट अंडरटेकिंग है, इसमें सबसे ज्यादा गवर्नमेंट के शेयर्स हैं। आजकल हम देखते हैं तो भी प्राइवेटाइजेशन होने लग गया है, बट स्टिल गवर्नमेंट बहुत ज्यादा गवर्नमेंट का बहुत ज्यादा से है, गवर्नमेंट के कंट्रोल में बहुत ज्यादा है रेलवेज, ठीक है। आजकल हम देखते हैं तो स्टेशंस को प्राइवेटाइजेशन करना शुरू कर दिया है कि कुछ कुछ स्टेशन में कुछ स्टेक जो है वो प्राइवेट प्लेयर को दे दिया, कहीं 51 दिया तो कहीं 49 दिया, वो स्टेशन टू स्टेशन वेरी कर रहा है। तो प्राइवेट प्लेयर्स का रोल है, लेकिन उसके बावजूद भी उसके बावजूद भी जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट का रोल बहुत ज्यादा है, सबसे ज्यादा गवर्नमेंट का रोल है। गवर्नमेंट ने इंडियन रेलवे में बहुत ज्यादा इन्वेस्ट किया है, ठीक है। सो ये है। इसके बाद में हम देखते हैं कि इंडिया एक बहुत बड़ी कंट्री है। इंडिया बहुत बड़ी कंट्री है, अलग अलग जगह से, मतलब कहीं जंगल है, कहीं पहाड़ है, कहीं नदियां हैं, मतलब ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। सो, हम देखते हैं कि इंडिया एक बहुत बड़ी कंट्री है, तो यहाँ पे जो रेलवे का जो मैनेजमेंट है वो करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। जब हम कहते हैं ना कि बहुत बड़ी, जैसे आप अपने स्कूल में देखते हो तो स्कूल में अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं कि सिक्स टू एट का ये वाला डिपार्टमेंट, नाइन टेंथ का ये वाला डिपार्टमेंट, इलेवन ट्वेल्थ का ये डिपार्टमेंट, ठीक है। तो वैसे ही अलग अलग डिपार्टमेंट में नहीं बांट देते कि फर्स्ट टू फिफ्थ का ये वाला डिपार्टमेंट, क्यों? ताकि मैनेजमेंट बहुत अच्छे से हो। तो वैसे ही अगर आप देखेंगे तो इंडिया बहुत बड़ी कंट्री है, यहाँ पे हम अलग अलग टेरेन्स हमें देखने को मिलते हैं, कहीं पहाड़ है, कहीं डेजर्ट है, कहीं प्लेन एरिया है, कहीं जंगल है, कहीं नदी आ गई, ठीक है, कहीं प्लेट्यूज आ गए हैं। तो यहाँ पे रेलवे का वैसे भी मैनेज करना मुश्किल हो जाता है। तो पूरी कंट्री को रेलवे के टर्म्स में 16 जोन में डिवाइड कर दिया है। लाइक आपने देखा होगा western central railway, central railway, ऐसे आपकी टिकट्स पे लिखा रहता है। अब अगर आप टिकट्स पे देखेंगे कि ठीक है कि ये जबलपुर कौन से उसमें आ रहा है, सेंट्रल रेलवे में आ रहा है क्या, या वेस्टर्न सेंट्रल रेलवे में आ रहा है क्या, ऐसे करके अलग अलग जोन्स में डिवाइड कर दिए ताकि इनका मैनेजमेंट हो सके। और अगर प्रिसाइज से बताऊं तो अगर कुछ कहें तो जैसे सेकंड अगर हम देखें तो कुछ इस तरीके से होता है, जैसे ये इंडिया का मैप है, मतलब ठीक है, हम सदर्न पोर्शन का ये मैप है। तो इन्होंने क्या किया है, यहाँ पे हमारी कंट्री को अलग-अलग जोन्स में ऐसे डिवाइड कर दिया गया है कि एक जोन ये हो गया, एक जोन ये हो गया, एक जोन ये हो गया है, एक जोन ये हो गया है, एक जोन ये हो गया है। तो ऐसे करके क्या हुआ है, ऐसे करके रेलवे को ऐसे 16 जोन में डिवाइड कर दिया है कि इसका मैनेजमेंट करने के लिए एक अथॉरिटी है, इसका मैनेजमेंट करने के लिए एक अथॉरिटी, इसका मैनेजमेंट करने के लिए एक अथॉरिटी, और फिर इन 16 के 16 जोन का मैनेजमेंट करने के लिए एक टॉप में एक सेंट्रल अथॉरिटी, ठीक है। सो मैनेज अच्छे से हो सके तो इस सेंट्रल अथॉरिटी के नीचे बहुत सारी छोटी-छोटी ये 16 जोन्स की अथॉरिटी आती है जो कि आप बहुत ध्यान से इन सारी चीजों को मैनेज करती है। इसलिए इंडियन रेलवे को 16 जोन्स में डिवाइड किया गया है। क्लियर है? ये वाली चीज भी आपको यहाँ पे समझ में आ गई है, ये वाली चीज भी आपको यहाँ पे क्लियर हो गई है। Now Indian Railway has launched extensive program to convert meter and narrow gauges to a broad gauge. Moreover, steam engines have been replaced by diesel and electric engines.
अब जो हम देखते हैं कि इंडियन रेलवे में पहले एक मतलब वन वे हुआ करती थी, लेकिन अब उसको चौड़ा करते जा रहे हैं, उसकी स्पीड बढ़ाते जा रहे हैं। पहले हम जो ट्रैक देखते थे वो ट्रैक वन वे हुए, टू वे हुए, अब ऐसा है कि एक साथ में तीन चार ट्रेन भी चल सकती है, एक ट्रेन यहाँ से जा रही है, एक ट्रेन यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से, तो चौड़ाई भी बढ़ती जा रही है, साथ साथ में ट्रेन की स्पीड भी बढ़ती जा रही है। आजकल जो आपकी बुक में मेंशन नहीं है, लेकिन अगर आप करंट करंट इवेंट से अगर आप लोग अपडेटेड हैं तो वंदे भारत एक्सप्रेस की बात होती है, हमारे यहाँ बुलेट ट्रेन की बातें होती है। तो आजकल क्या हो रहा है, हम स्पीड्स पे भी ध्यान दे रहे हैं, साथ ही में जो ट्रैक है वो ट्रैक की भी चौड़ाई की भी हम लोग बात करने लग गए हैं। ठीक है, पहले स्टीम इंजन्स हुआ करते थे, कुछ इस तरीके से हमारे इंजन्स चलते थे पहले, लेकिन ये जो स्टीम इंजन्स हैं इनको डीजल और इलेक्ट्रिक इंजन से कन्वर्ट कर दिया गया है। जैसे इलेक्ट्रिक इंजन, ये डीजल इंजन, तो जो स्टीम इंजन हैं उनको डीजल और उनको डीजल और इलेक्ट्रिक इंजन से कन्वर्ट कर दिया गया है। तो इसकी वजह से क्या हुआ, इसकी वजह से जो पॉल्यूशन भी जो हो रहा था वो पॉल्यूशन में भी कमी आ गई है बहुत हद तक। This step has increased the speed as well as the haulage capacity. The replacement of steam engines run by coal has also improved environment of the station. साथ ही साथ जब डीजल जब डीजल और इलेक्ट्रिक इंजन आए तो इनकी स्पीड्स भी बढ़ी कंपेरेबल टू कोल इंजन्स। तो समय समय पे हम क्या देख रहे हैं, समय समय पे हम ये देख रहे हैं कि इंडियन रेलवे में भी इनोवेशन हुए हैं, अलग अलग चीजें आई हैं, अलग अलग तकनीकें आती गई हैं। क्लियर है, ये चीज भी आप समझ गए हैं। मेट्रो रेल, फिर हम मेट्रो रेल की बात करते हैं, हमने ऐसे मेट्रो रेल्स देखी है, ठीक है, मेट्रो रेल्स चलती रहती है। So metro rails metro rails has revolutionised the urban transport system in Kolkata, Delhi. आज की तारीख में तो हम देखें तो बहुत सारे जगह लाइक लखनऊ, जयपुर, ठीक है, भोपाल में भी रेलवे स्टेशन का काम चल रहा है, मेट्रो रेल का, बहुत सारे सिटीज में मेट्रो ट्रेन्स का काम चल रहा है और बहुत सारी जगह आ गई, लाइक बेंगलुरु में है, ठीक है, बेंगलुरु में भी मेट्रो है, मुंबई में भी काम चल रहा है। तो हम क्या देख रहे हैं कि आज की तारीख में तो सिर्फ दिल्ली और कोलकाता ही नहीं, बहुत सारी जगह मेट्रो ट्रेन आ गई हैं और बहुत सारी जगह मेट्रो ट्रेन का काम चल रहा है। लेकिन तो भी जिस सिटी का मेट्रो रेल का नेटवर्क बहुत अच्छा है वो है दिल्ली। दिल्ली में मेट्रो का काम बहुत ज्यादा अच्छा है क्योंकि दिल्ली में हर जगह मेट्रो ट्रेन आज की तारीख में जा रही है और इनफैक्ट आज भी दिल्ली में काम चल रहा है कि यहाँ पे भी हमें मेट्रो लाइन लेके जानी है। ठीक है, metro rail has revolutionised the urban transport system in Kolkata and Delhi. Replacement of diesel run buses by CNG run vehicles along with introduction of metro is a welcome step towards controlling the air pollution in urban center. Metro ने एक तरीके से अर्बन पॉल्यूशन को भी कंट्रोल किया है। ज्यादा से ज्यादा लोग मेट्रो में जाना पसंद करते हैं, तो टाइम से पहुंचा देती है, ट्रैफिक की झंझट नहीं है, रुपए भी बच जाते हैं, हम उतना पेट्रोल डलवाएंगे, इतनी दूर जाएंगे, ट्रैफिक होगा, और मस्त एसी रहती है, इनमें तो कोई समस्या है नहीं। और जो मेट्रो स्टेशन है ना, इन मेट्रो स्टेशन पे क्या होता है, ऑटोज लगे रहते हैं, ई रिक्शास अवेलेबल रहते हैं, तो सीएनजी वाले रहते हैं या ई रिक्शास वगैरह रहते हैं, तो वो उन्होंने भी क्या किया है, उन्होंने भी पोल्यूशन को कम किया है। तो अगर आप दिल्ली के मेट्रो स्टेशन को देखोगे तो दिल्ली पे मेट्रो स्टेशन में क्या होता है, मेट्रो स्टेशन के बाहर ऐसे ऑटो वाले लगे रहते हैं, वो साइकिल वाले लगे रहते हैं, ई रिक्शास लगे रहते हैं, सीएनजी वाले रिक्शास लगे रहते हैं। तो ये कहीं ना कहीं ये सारी चीजें क्या कर रही है, ये सारी चीजें पॉल्यूशन को हम देख रहे हैं कि बहुत हद तक कम कर रही है और अर्बन सेंटर को थोड़ा खूबसूरत बना रही है। Areas around the town, raw material uh, producing areas and plantation and other commercial crops, hill station, cantonment towns were well connected by railways from the British colonial era. These were mostly developed for the exploitation of resources. हम देखते हैं कि जो बड़े-बड़े शहर थे या जहां-जहां रॉ मटेरियल्स था वहां-वहां अंग्रेजों ने पहले रेलवे का ध्यान दिया या हिल स्टेशन पे पहले ध्यान दिया। इसलिए ध्यान दिया क्योंकि पहले अंग्रेजों को एक्सप्लॉइट करना था। अंग्रेजों ने रेलवे इसलिए नहीं बनाई थी कि हम पैसेंजर को सुविधा देंगे। अंग्रेजों ने रेलवे का इन्वेंशन इसलिए किया था कि मान लो यहाँ पे रॉ मटेरियल है और यहाँ पे इसकी फैक्ट्री है तो यहाँ पे ट्रेन बना दो, ये रॉ मटेरियल फटाफट जाएगा, फटाफट गुड्स बन जाएंगे और हम इसे बेच देंगे। तो उन्होंने एक्सप्लॉइटेशन करने के लिए, उन्होंने exploitation of resources, exploitation of masses के लिए उन्होंने ये ट्रेन्स बनाई। लेकिन ये ट्रेन्स हमारे लिए बहुत बड़ा आज की तारीख में अच्छा काम कर गई है। हमने इस ट्रेन को जगह जगह कनेक्ट कर दिया है ताकि लोगों को आसानी हो। बाकी अंग्रेजों का कुछ और इंटेंशन था। After the independence of the country, railway routes have been extended to other areas too. The most significant development have been the development of Konkan Railway along with the western coast providing a direct link between Mumbai and Mangalore. ठीक है, हम देखते हैं कि आज़ादी के बाद जगह-जगह रेलवे को पहुंचाया गया है। आज भी आप देखते हो तो बहुत सारी जगह रेल, रेल ट्रेन जा रही है रेलवे स्टेशन से, और बहुत सारी जगह नहीं भी है तो वहां सरकार काम कर रही है। जो सबसे चैलेंजिंग रहा है या जो सबसे इंपॉर्टेंट रहा है वो कोंकण रेलवे स्टेशन रहा है। यहाँ पे हमने क्या देखा, जो मुंबई से और मैंगलुरु के बीच में जो ट्रेन गई है उसमें क्या था, ये जैसे कोंकण रेलवे स्टेशन के यहाँ पे बहुत सारी नदियां वगैरह पड़ रही थी, तो इतनी सारी नदियों पे ब्रिज बनाना, पहाड़ थे, गुफा बनाना, पहाड़ को काटना, तो ये जो कोंकण रेलवे स्टेशन है जो कि आपकी बुक में एक बॉक्स में दिया गया है वो एक बहुत चैलेंजिंग था। लेकिन हमने वहां पे भी रेलवेज लेके आ गए हैं। वहां पे भी इतनी सारी नदी थी तो उन पे हमने ब्रिज बना दिया है, ठीक है, उन पे ब्रिजेस बन गए हैं, वहां पे अच्छे से अब ट्रेन दौड़ रही है। तो ये हमारे लिए चैलेंजिंग था, लेकिन हमारे इंजीनियर्स ने, हमारे एक्सपर्ट ने ये चीजें करके दिखा दी हैं, ठीक है। सो अब हमारे लिए कोई भी बहुत बड़ी बात नहीं, हम सारी चीजें सीख रहे हैं धीरे धीरे धीरे। Railway continues to remain the main means of transport for the masses. Railway network is relatively less dense in hill areas, northeastern areas, central parts of India and Rajasthan. आज की तारीख में लेकिन हम लोग देखें तो रेलवे बहुत ज्यादा ग्रो कर रही है, लेकिन उसके बावजूद हमें एक चीज आपको जो ध्यान रखनी है वो ध्यान ये रखना है कि रेलवे कुछ कुछ एरियाज में इतनी ज्यादा नहीं है। जैसे मैं बता दूं, नॉर्थ ईस्टर्न एरियाज में यहाँ रेलवे कम है क्योंकि यहाँ हिली एरिया की वजह से इतना ज्यादा काम नहीं हुआ है। जम्मू एंड कश्मीर में आज की तारीख में बहुत काम हो रहा है। पहले तो इतने ज्यादा वहां रेल नेटवर्क नहीं थे, लेकिन धीरे धीरे जम्मू एंड कश्मीर पे गवर्नमेंट ध्यान दे रही है और वहां पे रेलवेज का हो रहा है, टनल्स बन रही हैं, ठीक है। सो आज की तारीख में कम है, लेकिन डे बाय डे हम कह सकते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर में बहुत अच्छा रेल नेटवर्क हो जाएगा। प्लस इधर राजस्थान में ज्यादा रेल नेटवर्क नहीं है, ये थोड़ा अलग पड़ जाता है हम लोगों के लिए। लेकिन अगर आप ये वाली चीजें देखें, ये प्लेन एरिया देखें या मुंबई टू दिल्ली वाला एरिया देखें, ठीक है, या मुंबई टू मुंबई टू दिल्ली, मतलब मैंने उस साइड एरो कर दिया, <laughs> मुंबई यहाँ पे, दिल्ली वहां पे, ये वाला एरिया देखें या साउथ में देखें तो यहाँ रेल नेटवर्क बहुत अच्छे से है। सिर्फ हमें हिली एरिया जो थोड़ा सा ये जो राजस्थान वाला एरिया है वहां पे गवर्नमेंट को फोकस करने की और ज्यादा आवश्यकता है। ऑलरेडी हम लोग लैंड Transport, लैंड Transport में ऑलरेडी हमने रोड Transport के बारे में बात कर ली थी और उसके बाद में हमने किसके बारे में बात की थी, हमने बात की थी रेल Transport के बारे में। अब बेसिकली इस Video में हम वाटर Transport को पढ़ेंगे एंड वाटर Transport में भी डिटेल में जाएंगे हम लोग, इनलैंड वाटरवेज और ओशियनिक वाटरवेज को हम लोग बहुत अच्छे से समझेंगे। जो वाटरवेज होते हैं ना वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, वाटर Transport बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पैसेंजर के टर्म्स में थोड़ा सा कम होगा अगर प्रैक्टिकली बोलूं, अगर लॉजिकली बोलूं मैं, लेकिन गुड्स के मामले में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। मुझे अमेरिका सामान भेजना है तो शिप्स के द्वारा ही जाएगा, प्लेन में ज्यादा रुपए लगेंगे लेकिन शिप चीप होगा और वहां पे सामान फटाफट चले जाएगा, ठीक है। वहीं अगर किसी पैसेंजर को जाना होगा तो शिप में कम ट्रेवल करेगा, कंपेरेबल वो प्लेन से ज्यादा जाना पसंद करेगा, ठीक है। तो ऐसी बात नहीं है कि वाटर Transport में लोग नहीं जाते हैं, लोग जाते हैं, लेकिन वाटर Transport का उपयोग ज्यादा गुड्स के लिए होता है कंपेरेबल टू पैसेंजर। और एयर Transport का उपयोग ज्यादा किसके लिए होता है, ज्यादा एयर Transport का उपयोग होता है पैसेंजर के लिए कंपेरेबल टू गुड्स। क्लियर है? Waterways is an, is an important mode of transport for both passenger and cargo traffic in India. Waterways is an important mode of transport for both passenger and cargo traffic in India. It is the cheapest means of transport and it is the most suitable for carry for carrying heavy and bulky material. It is a fuel efficient and eco-friendly mode of transport. ठीक है, ये भारी सामान को अच्छे से पहुंचाना ये वाटर Transport की खासियत है। साथ ही साथ यहाँ पे फ्यूल एफिशिएंट है, इको फ्रेंडली है, मतलब जा रहा है, ऐसा कुछ नहीं कि बहुत ज्यादा कोई प्रदूषण वगैरह हो रहा है। ऑल्दो जब वाटर Transport ओशन में जाता है तो हम बोलते हैं कि नीचे जो आ, क्या बोलते हैं जल जीवन है उसको हानि पहुंचती है, लेकिन वो हानि कम होती है कंपेरेबल कंपेरेबल अगर हम लोग यहाँ पे देखें कि गाड़ी से इतना पोल्यूशन हो रहा है, ये हो रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे थोड़ा इको फ्रेंडली हम इसे कह सकते हैं थोड़ा बहुत। तो वाटर Transport बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, एक इकोनॉमी को मेंटेन करने में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इंडिया ही नहीं पूरे वर्ल्ड इकोनॉमी को मेंटेन करने में वाटर Transport का बहुत बड़ा योगदान है। Water transport is of two types. Water transport को हम दो टाइप्स में डिवाइड करते हैं, एक होता है इनलैंड वाटरवेज और एक होता है ओशनिक वाटरवेज। इनलैंड वाटरवेज क्या होता है? इनलैंड वाटरवेज वो होता है कि मान लो इंडिया में बहुत सारी नदी है, तो नर्मदा नदी में हमने एक छोटा मोटा ये जहाज चल दिया और नर्मदा नदी में हमने कहीं से एक सामान रखा और वो दूसरे जगह पे उतार लिया गया। इनलैंड वाटरवेज हम लोग कम देखते हैं कंपेरेबल टू ओशनिक वाटरवेज, ठीक है।
इनलैंड वाटरवेज की जगह ट्रेन का उपयोग ज़्यादा होता है, आ, कहे जाए तो ट्रक्स वगैरह का उपयोग ज़्यादा होता है। इनलैंड वाटरवेज में लाइक हम देखते हैं कि गंगा एक बड़ी नदी है, ठीक है, तो क्या होता है कि कोई एक स्टॉप पे गंगा में सामान रख के दूसरी जगह पहुंचा दिया जाता है। तो इनलैंड वाटरवेज एक समय पे इनलैंड वाटरवेज अच्छे खासे चलते थे, लेकिन आज के टाइम में इनलैंड वाटरवेज की अहमियत कम हो गई है ट्रेन के आ जाने से, रोड बनने से। लेकिन आज़ादी के पहले के समय की बात करें तो आज़ादी के पहले के समय की हम लोग बात करेंगे तो जब रोड नहीं थे, जब ट्रेन्स वगैरह नहीं थी, तो इनलैंड वाटरवे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता था, क्योंकि नदी के सहारे हम एक जगह से दूसरी जगह पे सामान पहुंचा सकते थे। क्लियर है? Now inland waterways, it was a chief mode of transport before the advent of railways. It however faced a tough competition from road and railway, uh, and railway transport, जो कि मैंने बताया कि रोड और रेलवे के बाद में इनलैंड वाटरवेज थोड़ा सा ठप पड़ गया है। Moreover, diversion of water into irrigation purpose made them non-navigable in large parts of their courses. India has 14,500 kilometer of navigable waterways, contributing about 1% of country's total transportation. साथ ही साथ हम क्या देखते हैं कि जो नदियां भी है, नदियों में पानी कम होते जा रहा है। अब जब नदियों में पानी कम होगा तो ये शिप्स कैसे चलेगी नदियों में? नदियों में पानी कम होगा तो पत्थर वगैरह ऊपर आ जाएंगे, तो ये जो शिप्स वगैरह होंगे पत्थर को टकरा जाएंगी, ठीक है। नदी में अगर हमें कोई सामान एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना है तो नदी में पानी का बहाव अच्छा होना चाहिए, जहां पे ये शिप अच्छे से चल पाए। नेविगेबल मतलब कि इतना खासा पानी हो कि वहां पे शिप्स अच्छे से चल पाए, ड्यू कोर्स बना पाए अपना। लेकिन अब पानी को इरिगेशन पर्पसेस के लिए लोगों ने पाइपलाइन गाड़ दी है, हम गंगा से पानी ले रहे हैं, हम नर्मदा से पानी ले रहे हैं, हम यमुना से पानी ले रहे हैं हमारे खेत के लिए, ठीक है। तो इरिगेशन पर्पसेस के लिए ये जो पानी लेने लग गए, या फिर और भी जो गवर्नमेंट भी पानी लेने लग गई, तो इसकी वजह से नदी में पानी कम हो गया है। और एक रीजन ये भी है जिसकी वजह से इनलैंड वाटरवेज ठप हो गए। पहला रीजन तो ये है कि रोड और ट्रांसपोर्ट बन गए, रोड और रेलवे आ गया। दूसरा रीजन ये भी है कि यहाँ पे इरिगेशन पर्पसेस वगैरह के लिए जब पानी लेने लग गए तो ये वाली समस्याएं आने लग गई, तो दूसरा रीजन ये है। Now inland waterways comprises of river, canal, backwater, creeks, etc. At present, 5,685 kilometer of major rivers are navigable by mechanized flat bottom vessels. ठीक है, जो इनलैंड वाटरवेज है वो नदी में हम लोग नदी में हम लोग इन शिप्स को चला सकते हैं, कैनाल्स में चला सकते हैं, जो बड़ी बड़ी जो नहरें आती है, बैक वाटर्स जो हम देखते हैं ना ये डूब में आ गया, आपने सुना होगा ये क्षेत्र डूब में आ गया है किसी नदी, कहीं डैम बनने से, तो कहीं नदी के तेज बहाव से ये वाला क्षेत्र डूब में आ गया, तो बैक वाटर्स हो गया। और क्रीक्स, क्रीक्स क्या होता है कि कोई बहुत बड़ी नदी है, लाइक ये बहुत बड़ी नदी है, ठीक है, अब इस नदी की एक नैरो, जो एक नैरो ट्रिब्यूटरी होगी, एक पतली सी, एक ये नैरो ट्रिब्यूटरीज आप नहीं देखते कि इधर इधर पेड़ लगे अच्छे खासे, एक बीच में से एक पतली सी अच्छी सी नदी आ रही है, तो एक जो जो नैरो जो ट्रिब्यूटरी होती है, एक जो नैरो जो पानी का फ्लो होता है जो मेन रिवर में आता है, उसे हम क्रीक्स कहते हैं, ठीक है।
सो इनलैंड वाटरवेज हम देखते हैं रिवर्स में हो सकता है, बैक वाटर्स में हो सकता है, कैनाल्स में हो सकता है, क्रीक्स में हो सकता है। आज की तारीख में मात्र आप ये समझ लो कि 5000 के आसपास, 5000 किलोमीटर के आसपास कुछ रिवर्स निकाली गई हैं जहां पे शिप्स चल सकती है, जहां पे इतना पानी है कि शिप्स अच्छे से चल जाएंगी। For the development, maintenance and regulation of national waterways in country, the Inland Waterways Authority was set up in 1986. ये वाली चीज आप लोगों के लिए कॉम्पिटिटिव के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। इनलैंड वाटरवेज अथॉरिटी कब बनाई? 1986 में। 1986 में इनलैंड वाटरवेज अथॉरिटी बनाई। इसका क्या काम था? इसका काम ये था कि ये जो मेंटेनेंस करना, किसका मेंटेनेंस करना, ये जो इनलैंड वाटरवेज है इनका अच्छे से मेंटेनेंस करना, ये इनका काम था। क्लियर है? ये वाली चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। जैसे नेशनल हाईवे अथॉरिटी, जैसे नेशनल हाईवे के लिए, नेशनल हाईवे के लिए एक अथॉरिटी बनाई थी N H A, N H A I, ठीक है। ये जो अथॉरिटी बनाई गई थी ये नेशनल हाईवे को मॉनिटर कर रही थी, वैसे ही इनलैंड वाटरवेज अथॉरिटी बनाई गई 1986 में ताकि वो इस चीजों को मॉनिटर कर पाए। Now the Inland Waterways Authority has identified 10 other inland waterways which could be upgraded. The backwaters of Kerala has special significance of inland waterway. Apart from providing cheap means of transport, they also attract a large number of tourists in Kerala. The famous Nehru Trophy boat race is also held in backwaters. अब ये जो इनलैंड वाटरवेज अथॉरिटी है, इन्होंने क्या किया, इन्होंने दस, दस इनलैंड वाटरवेज बताया कि यहाँ पे इनलैंड वाटरवेज अच्छे से काम कर पाएंगे, जहां पे हम सामान एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा पाएंगे। जिनमें से सबसे बड़ा रोल जो रहा है वो केरला में बहुत सारी जगह, केरला में बैक वाटर बहुत ज्यादा है, लाइक समुद्र का पानी, कुछ, अ, नदियों का पानी बैक वाटर के तौर पे जहां पे ये चल सकता है, जहां पे इनलैंड वाटरवेज चल सकते हैं। तो उन्होंने केरला के जो बैक वाटर्स हैं उनका स्पेशल सिग्निफिकेंस बताया कि यहाँ पे इनलैंड वाटरवेज अच्छे से काम कर सकते हैं। साथ ही साथ इनलैंड वाटरवेज में क्या हो रहा है, अलग-अलग बोट रेसेस वगैरह भी चल रही है, like Nehru trophy boat race होती है, ठीक है। सो यहाँ पे बोट रेस हो रही है, टूरिस्ट को हम अट्रैक्ट कर पा रहे हैं इनलैंड वाटरवेज में, यहाँ हम कुछ वाटर स्पोर्ट्स कर पा रहे हैं, तो इन चीजों पे ध्यान दिया जा रहा है। इनलैंड वाटरवेज इसलिए, इसलिए इस पे थोड़ा सा गवर्नमेंट का अब ध्यान वापस आने लग गया है, क्योंकि चीप मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, ठीक है, सस्ते में हम कोई भी सामान को पहुंचा सकते हैं। क्लियर? नाउ अब बारी आती है ओशियनिक रूट्स की। इनलैंड वाटरवेज हो गया आपको क्लियर। ओशियनिक रूट्स जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। India has vast coast line of approximate 7517 kilometre including island. 12 major and 185 minor ports provide infrastructural supports to these routes. आप खुद जानते हो कि अगर आप यहाँ पे भी देखो तो ये इंडिया है, तो इंडिया में यहाँ पे हम देखते हैं तो यहाँ पे अच्छा खासा यहाँ पे हमारा ट्रेड हो जाता है क्योंकि हमारी कोस्ट लाइन बहुत ज्यादा बड़ी है। अब कोस्ट लाइन बहुत ज्यादा बड़ी तो यहाँ पे अच्छा खासा वो हो जाता है। अब यहाँ पे क्या बताया गया है, यहाँ पे ये बताया गया है कि यहाँ पे 12 मेजर पोर्ट्स हैं, 12 अच्छे बड़े बड़े पोर्ट्स हैं, यहाँ पे 12 बड़े बड़े पोर्ट्स हैं और 185 माइनर पोर्ट्स हैं इस हमारी इस कोस्टल लाइन में, जहां से कि हमारा ट्रेड जारी रहता है। तो 12 मेजर पोर्ट्स हो गए और 185 माइनर पोर्ट्स हो गए, ठीक है। और ओशियनिक रूट्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं अगर हमें विश्व के साथ ट्रेड करना है, अगर हमें इस वर्ल्ड के साथ में ट्रेड करना है तो ये जो ओशियनिक रूट्स हैं ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि यहाँ पे सामान सस्ते में और फटाफट पहुंचाया जा सकता है। यहाँ पे प्लेन में रुपए ज्यादा लगेंगे, यहाँ पे चीप मतलब सस्ते में यहाँ से सामान हम दूसरी जगह पहुंचा सकते हैं, ठीक है। Oceanic routes play an important role in transport sector of Indian economy. Approximately 95% of India's foreign trade by volume and 70% by values move through oceanic routes, ठीक है। 95% जो ट्रेड हो रहा है, ठीक है, वो किससे हो रहा है? वो ओशन के द्वारा हो रहा है, फॉरेन ट्रेड की अगर हम लोग बात करें। Apart from the international trade, these are also used for the purpose of transportation between the island and the rest of the country. साथ ही साथ ट्रांसपोर्टेशन को भूल जाओ, लाइक अंडमान जाना है, लक्षद्वीप जाना है, तो इंडिया के जो अपने आइलैंड्स है, ठीक है, इंडिया के जो अपने आइलैंड्स हैं, उन आइलैंड्स पे भी अगर सामान पहुंचाना है, इन आइलैंड से भी कनेक्टिविटी चाहिए, तो ये जो ओशनिक रूट है ये बहुत ज्यादा हेल्प करता है, ये शिप वाला जो है ये बहुत ज्यादा हेल्प करता है। एयर ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड है, जो कि एयर ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड है। ऑलरेडी हम लोग रोड ट्रांसपोर्ट, रेलवे के बारे में बात कर चुके हैं, वाटरवेज के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। अब बारी आती है हवाई यात्रा करने की। हमने सा, सारी जगह यात्रा कर ली है। हवाई यात्रा जिसके लिए ज्यादातर लोग एक्साइटेड होते हैं कि ठीक है, रोड पे यूजली हम लोग ट्रैवल कर लेते हैं, ट्रेन में ट्रैवल कर लेते हैं। हवाई यात्रा में थोड़ा कम होता है कंपेरेबल रोड और इन सब के मुकाबले, या हम बहुत लेट से करते हैं, मतलब रोड पे तो हम बचपन ही में ही कर लेते हैं ना। सो हवाई यात्रा जो सबसे ज्यादा एक्साइटिंग रहता है, सो उसकी बात हम करते हैं। अब एयर ट्रांसपोर्टेशन के बारे में कुछ नया है नहीं, आपको भी पता है कि जो एयर ट्रांसपोर्टेशन है वो सबसे ज्यादा fastest means of communication, fastest means of transport कह सकते हैं, कम्युनिकेशन नहीं, फास्टेस्ट मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट कह सकते हैं। अगर मुझे भोपाल से बेंगलुरु जाना है, अगर मैं प्लेन से जाऊं तो वही मुझे डेढ़ दो घंटे लगेंगे, लेकिन अगर मैं ट्रेन से जाऊंगा तो ट्रेन से जाऊंगा तो मुझे तीस घंटे लगेंगे। सो, इसलिए हम कहते हैं कि चुटकियों में, मतलब अभी मेरी ग्यारह बजे की फ्लाइट है, मैं ग्यारह बजे बैठा, डेढ़ बजे तक मैं बैंगलोर में पहुंच गया। अगर मुझे भोपाल से मुंबई जाना है, मुझे भोपाल से दिल्ली जाना है, मैं डेढ़ घंटे में दिल्ली या मुंबई में रहूंगा। वही अगर हम दिल्ली टू मुंबई का डिस्टेंस देखें तो वही तीस पैंतीस घंटे का डिस्टेंस है, लेकिन प्लेन से देखेंगे तो दो ढाई घंटे का डिस्टेंस है। सो एयर ट्रांसपोर्टेशन ने क्या कर दिया है, एयर ट्रांसपोर्टेशन ने एक चीज अच्छी करी है कि हमारा टाइम बहुत ज़्यादा बच गया है और फास्टेस्ट मीन्स ऑफ मूवमेंट कह सकते हैं कि अगर हमें कहीं इंस्टेंटली अगर हमें कहीं पे जाना है तो हम तुरंत जा सकते हैं, हम फटाफट जा सकते हैं। ऑल्दो ये जो बाकी जो ट्रांसपोर्ट है उनके मुकाबले एयर ट्रांसपोर्ट महंगा है, लेकिन वो फटाफट पहुंचा रहा है, इसलिए उसकी चार्जेस थोड़े से ज़्यादा है, लेकिन वो फटाफट पहुंचा रहा है। Air transport is the fastest means of movement from one place to the another and has reduced distance by minimizing the travel time. It is essential for vast country like India where distances are large and terrain and climatic condition are diverse. अब वही है कि हर कंट्री में नेसेसरी, इंडिया एक बहुत बड़ी कंट्री, तो छोटी कंट्री के लिए भी देखो, मैं ऐसा कहूँगा छोटी कंट्रीज के लिए भी नेसेसरी है लोगों को, क्योंकि बाहर जाना होता है, बाहर काम करना होता है। अगर मैं शिप से यूएसए जाऊंगा तो मुझे बहुत टाइम लगेगा, बहुत ज़्यादा वही, लेकिन अगर मैं प्लेन से जाऊंगा तो मैं तो जल्दी पहुंचूंगा। कंपेरेबल वाटरवेज, वाटरवेज में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, दुगना टाइम लग जाता है, लेकिन प्लेन में हम लोग फटाफट पहुंच जाते हैं। क्लियर है? Now the air transport in India made a beginning in 1911 when, when air mail operation commenced over a little distance of 10 kilometer between Allahabad and Naini. ठीक है, जो एयर ट्रांसपोर्टेशन है इंडिया, उसकी शुरुआत कहाँ हुई थी, ये आपके कॉम्पिटिटिव के पर्सपेक्टिव के लिए सबसे ज्यादा हेल्पफुल है। इसकी शुरुआत हुई थी 1911 में। ठीक है, air transport made beginning in India in 1911, in 1911। ठीक है, जब पहली बार, पहली बार क्या हुआ था, 10 किलोमीटर के उस पर प्लेन उड़ाया गया था इलाहाबाद से लेके नैनी तक। ये जो 10 किलोमीटर की रेंज है, इसमें पहली क्या हुई थी, इसमें पहली हवाई यात्रा हुई थी। ठीक है, इसमें पहली जो हवाई यात्रा हुई है, इलाहाबाद से देखो प्लेन आ रहा है नैनी की ओर, तो ये जो पहली हवाई यात्रा है 1911 में हुई थी। But but its real development took place in post independent period. वही है, लेकिन 1911 में आपने 10 किलोमीटर के उस पर प्लेन तो चला दिया, फिर प्लेन धीरे धीरे आए भी, लेकिन आज़ादी के बाद में इस पर सरकार ने बहुत अच्छे से काम किया। अंग्रेजों का काम था सिर्फ हमें एक्सप्लॉइट करना, हमारे रिसोर्सेज लेना, हमारे रिसोर्सेज पे उनकी ज़्यादा नज़र थी कंपेरेबल कि हम लोग कुछ बेटर करें, उससे ज़्यादा उनके लिए क्या इंपॉर्टेंट था, उससे ज़्यादा उनके लिए इंपॉर्टेंट था कि उन्हें रिसोर्सेज मिलते रहे, वो हमें एक्सप्लॉइट करते रहे। तो अंग्रेजों के दौरान ये चीज़ें हुई तो, लेकिन कुछ इस स्केल पे नहीं हुई, कुछ मास लेवल पे नहीं हुई, कुछ लोगों के लिए नहीं हुई। लेकिन जब देश को आज़ादी मिली तो इन चीज़ों पे बहुत ज़्यादा फोकस किया गया, इन चीज़ों को प्रायोरिटी बेसिस पे रखा गया। क्लियर है? The Airport Authority of India is responsible for providing safe, efficient air traffic and aeronautical communication service in Indian airspace. ठीक है, now many private companies have also started passenger services. Airport Authority of India responsible है, Airport Authority of India airports को मैनेज करने में, और ये जो सारी चीजें जो कम्युनिकेशन सर्विसेज, ऊपर प्लेन उड़ रहे हैं तो उनका कम्युनिकेशन रखा जाता है ना ग्राउंड लेवल पे। ऐसा थोड़ी ना कि प्लेन ने भोपाल से उड़ान उड़ान भर ली मुंबई के लिए तो अब उस प्लेन का आता पता ही नहीं है, उससे रेगुलर कम्युनिकेशन बनी रहती है। अब ऊपर भी बहुत सारे प्लेन उड़ते रहते हैं, तो ये जो सारी चीजें मैनेज जो करना होता है, ये सारी चीजें मैनेज करती है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की कहीं पे भी कोई क्लैशेस ना आए, प्लेन से अच्छी खासी कम्युनिकेशन बनी रहे, ऊपर दो प्लेन आमने सामने ना आए, मतलब ये जो सारी जो छोटी छोटी बारीक वाली चीजें हैं, चाहे एयरपोर्ट को देखना करना हो, ये एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया इसे बहुत अच्छे से, बहुत बखूबी से मैनेज करती है।
और डे बाय डे एयरपोर्ट्स बढ़ते जा रहे हैं हमारे देश में। अगर आप बुक में देखेंगे तो पुरानी बुक होगी तो कुछ अलग फिगर होगा, नई बुक होगी तो कुछ अलग फिगर होगा, लेकिन मीन वाइल आप जब ये लेक्चर देखेंगे तब गवर्नमेंट एक घोषणा कर रही होगी कि हमें एक एयरपोर्ट, मतलब इतनी भी जल्दी नहीं कि हमें एक एयरपोर्ट और बना दे, लेकिन तो भी आप खुद सोचिए आजकल लोग प्लेन से ज़्यादा ट्रेवल करने लगे हैं, एयरपोर्ट बहुत सारे बन गए। एक समय ये था कि दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु, चेन्नई, कोलकाता सिर्फ यहाँ पे एयरपोर्ट हुआ करते थे, लेकिन आजकल हम टीयर टू सिटीज़ में भी देख रहे हैं, जो छोटे छोटे शहर हैं हम वहां पे भी देख रहे हैं कि एयरपोर्ट्स आ गए हैं। क्लियर है ये चीज आपको समझ में आई, यहां तक की चीजें आपको यहाँ पे क्लियर हो गई है। अब हमें क्या करना है, अब हम थोड़ा सा और पढ़ते हैं, फिर आप लोगों के लिए एक इंटरेस्टिंग चीज और है। इंटरेस्टिंग चीज क्या है? इंटरेस्टिंग चीज ये है कि हमें थोड़ा सा एयर इंडिया के बारे में ब्रीफ भी जानना है। Air India provides international service for both passenger and cargo traffic. It connects all continents of world through its services. Some private companies have also, also started operation to foreign countries. अब जब भी हम एयरलाइंस की बात करते हैं तो आपने एयर इंडिया एक नाम जरूर सुना होगा, एक प्लेन आपने जरूर देखा होगा, एयर इंडिया लिखा हुआ, कुछ इस तरीके का वो प्लान, इस तरीके का वो प्लेन होता है। मैं आपको बता देता हूं, कुछ इस तरीके का प्लेन आपने देखा होगा, ये एयर इंडिया वाला ये जो प्लेन है, ठीक है, इसका नाम हम जरूर सुनते हैं। तो ये क्या है, हम थोड़ा सा इसके बारे में यहाँ पे जान रहे हैं। एयर इंडिया एक तर, एक गवर्नमेंट ओन कंपनी थी, गवर्नमेंट ओन वाला था कुछ समय तक, लेकिन आज की तारीख में ये चीजें आपकी बुक में अपडेट नहीं हुई है। आज की तारीख में गवर्नमेंट ने क्या किया है, आज की तारीख में गवर्नमेंट ने एयर इंडिया को जो टाटा है, ठीक है, जो टाटा की जो कंपनी है, गवर्नमेंट ने उसे दे दिया है। तो आज की तारीख में एयर इंडिया का ओनर कौन है? आज की तारीख में एयर इंडिया का ओनर है जो टाटा वाली जो कंपनी है, जो टाटा, जो टाटा ग्रुप से, जो टाटा सन्स है, वो एयर इंडिया के मालिक है। लेकिन आपकी बुक में लिखा है कि ये सरकार, सरकार की कंपनी है, सरकार की कंपनी थी, अब वो कंपनी गई प्राइवेट प्लेयर के पास। ये फिगर आपको हमेशा अपडेट करके रखना है, लेकिन बहुत लंबे समय तक ये कंपनी सरकार ने अपने पास में रखी थी। उसकी स्टोरी भी हम दो मिनट में जानेंगे, बस दो मिनट का थोड़ा सा, दो मिनट का थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखना। अब एयर इंडिया की तो चलो बात कर ली, लेकिन आज के टाइम में आप बहुत सारी चीजें देखते हैं ना, लाइक इंडिगो, अब आपने एक प्लेन सुना होगा, फिर गो एयर है, एयर एशिया है, कितनी सारी फ्लाइट्स आ गई है, अलग अलग कंपनीज, बहुत सारी फ्लाइट्स आ गई ना। पहले ऐसा हुआ करता था कि प्लेन की भी एक दो कंपनियां हुआ करती थी, लेकिन अब तो बहुत सारे प्लेन्स हैं, अलग अलग कंपनीज के हैं। हम देखते हैं कि किसके रुपए सस्ते हैं। अगर मान लो मुझे मुंबई जाना है तो मेरे पास में वो प्लेन्स की लिस्ट आ जाएगी कि मुंबई के लिए कौन कौन सी फ्लाइट है। तो एयर इंडिया की भी फ्लाइट है, गो एयर की भी है, या एयर एशिया की भी फ्लाइट है। मतलब मैं ऐसे करके देखूंगा तो मैं देखूंगा अच्छा इंडिगो की सस्ती पड़ी तो मैं इंडिगो में क्यों नहीं जाऊं, मैं ज्यादा रुपए देके क्यों जाऊं। तो अब भी हम देखते हैं कि ये जो मोनोपोली वाला जो वो जो था, मतलब हम जो एयरप्लेन्स में देखते हैं, जो हम इस, इस सेक्टर में जो देखते हैं, तो अब एक तरीके से मोनोपोली खत्म हो गई है, बहुत सारी प्राइवेट कंपनीज भी आ गई है। यहाँ पे देखो मैंने आपको चीजें पहले भी बताई है कि चीजें पढ़ने से ज्यादा अच्छा आपको क्या है, आप चीजों को ऑब्जर्व करो। मैं जो भी चीजें आपको बता रहा हूं उनमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि वो चीजें आपने आज तक कहीं नहीं सुनी हो, आप पहली बार इस किताब में पढ़ रहे हो, ऐसा है क्या? ऐसा बिल्कुल नहीं है ना। ये चीजें आप हमेशा देखते हो, ये चीजें आप ऑब्जर्व करते हो, आपने आपके किसी रिश्तेदारों से सुना होगा, या कभी आपने रोड चलते प्लेन को देखा होगा, या कभी आपने एयरपोर्ट पर विजिट किया होगा, या कभी आप प्लेन में ही गए होंगे, ठीक है। वैसे ही जब मैंने आपको रेलवेज के बारे में बताया था तो मैंने बताया था आपने ट्रेन का सफर किया होगा। तो जो चीजें अभी तक आपने जीवन में देखी है ना, आप उस चीज को लो, आपने क्या देखा है उस चीज को आप, उस चीज को आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए और उसी को बस किताबी में, उसी को बस बुकिश लैंग्वेज में आपकी बुक में लिख दिया गया है, ठीक है। अब बारी आती है थोड़े से एयर इंडिया या history of history of Indian airlines के बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं, ब्रीफ जानते हैं कि इंडिया में एयरलाइंस की क्या हिस्ट्री रही है, इसे हम थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। तो ईयर वाइज यहाँ पे डिवाइडेड है कि 1911 में क्या हुआ था, 1947 में क्या हुआ, 1951 में क्या हुआ, 1953 में क्या हुआ। 1911 air transport in India was launch between Allahabad and Naini. सबसे पहले 1911 में पहला प्लेन उड़ाया गया, 10 किलोमीटर की रेंज पे प्लेन, प्लेन उड़ाया गया जो कि इलाहाबाद से नैनी की ओर जाता था। 10 किलोमीटर का पहला प्लेन। साल कौन सा है? 1911 है। क्लियर है, ये चीज आपको समझ में आ गई। देन दूसरा ईयर कौन सा है? 1947। अब 1947 में क्या हुआ है? Air transport was provided by four major companies, namely Indian National Airways, Tata Sons Limited, Air Services of India and Deccan Airways. ना 1947 में चार कंपनीज आ गई प्लेन उड़ाने के लिए। फिर 1951 में क्या हुआ? Four more companies is join the service, Bharat Airways, Himalayan Aviation Limited, Airways India and Kalinga Airlines. फिर 1951 में क्या हुआ? 1951 में और चार कंपनी आ गई। तो हम क्या देख रहे हैं कि पहले जहां एक कंपनी थी वहां चार हुई, चार की और आठ हो गई। तो हमने देखा कि बहुत सारी प्लेन्स में कंपनीज आने लग गई, बहुत सारे ये जो प्लेन उड़ाना है, जो एविएशन सेक्टर है, हम कहें कि जो एविएशन सेक्टर है उसमें बहुत सारी कंपनीज आने लग गई। 1953 air transport was nationalized and two corporation, Air India International and Indian Airlines were formed. Now Indian Airline is known as Indian. अब क्या हुआ, 1953 में सबसे बड़ा चेंज हुआ। अगर आपको ध्यान हो तो जब हमारा देश आजाद हुआ था तब सरकार ने सोशलिज्म वाली पॉलिसी ज्यादा अपनाई थी। तो जब सोशलिज्म वाली पॉलिसी अपनाई थी तो ये जो इतने ये जो प्राइवेट प्लेयर आए थे सरकार ने बोला भैया ये नहीं चलेगा। सरकार ने उस समय पे क्या किया, जितनी भी कंपनी थी गवर्नमेंट उनको नेशनलाइज कर रही थी, गवर्नमेंट उनको अपने कंट्रोल में ले रही थी। तो ये जितनी भी प्राइवेट कंपनीज थी सरकार इनको अपने कंट्रोल में ले, ले रही थी। तो ये जितनी भी एयरलाइंस थी इनको किया खत्म और दो एयरलाइंस बनी, एक एयर इंडिया इंटरनेशनल और एक इंडियन एयरलाइंस जो कि डोमेस्टिक वालों के लिए रहेगा। तो सरकार ने क्या किया, सरकार ने इन कंपनियों को नेशनलाइज कर दिया। इन कंपनीज, अब ये जितनी भी कंपनीज थी इनको दो कंपनी में बांट दिया, एक इंटरनेशनल के लिए, एक डोमेस्टिक के लिए। और एक गवर्नमेंट के आपको ध्यान हो तो उस समय की पॉलिसीज थी, पॉलिटिकल साइंस को याद करो, यहाँ पे सिर्फ Geography पे ध्यान मत दो, हमें सब्जेक्ट को यहाँ पे इंटरकनेक्ट करना है। जो आपने पॉलिटिकल साइंस में पढ़ा है उसको आप थोड़ा सा Geography में दिमाग लगाओ यहाँ पे, ठीक है। कोई भी सब्जेक्ट हम आइसोलेशन में नहीं पढ़ सकते हैं, हमें हमेशा इंटरलिंकेज होना चाहिए हर सब्जेक्ट का, चाहे वो हिस्ट्री हो, चाहे पॉलिटिकल साइंस हो, चाहे Geography हो, और चाहे इकोनॉमिक्स हो, ठीक। सो, यहाँ पे क्या हुआ, 1953 में गवर्नमेंट के नेशनलाइजेशन की पॉलिसी आई, तो यहाँ पे पूरा सब सरकार सरकार सब सरकार के अंदर ही कंपनी आ गई। अब 1953 में सिर्फ दो कंपनी बची, कौन कौन सी बची? 1953 में दो कंपनी बची, एक एयर, एयर इंडिया इंटरनेशनल और दूसरी इंडियन एयरलाइंस। जो इंडियन एयरलाइंस नाम है उसको फिर सरकार ने बाद में सिर्फ इंडियन नाम रख दिया। क्या नाम रखा? सिर्फ इंडियन। उसका नाम सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट ने सिर्फ इंडियन रखा, जहां सिर्फ इंडियन लिखा था, एयरलाइंस पीछे से हटा दिया, ठीक। The country's largest state-owned domestic carrier, Indian Airlines, dropped the word airlines from its name and it is known as Indian. ठीक है, और ये कब से हुआ? 2005 से हुआ। The new brand name Indian now appears on the top side of fuselage. The logo on the orange shield depicting IA has also been changed. ठीक है, फिर यहाँ पे क्या हुआ, वही कि ये जो इंडियन एयरलाइंस थी इसका एयरलाइन हटा दिया सरकार ने और सिर्फ इंडियन नाम छोड़ा। और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एक ये एक यहाँ पे ये सूरज है, अगर आपने इस चीज को ध्यान से देखा हो, अगर आप इस लोगो को ध्यान से देखेंगे तो इस लोगो में क्या है, इस लोगो में आप देख रहे हो कि सूरज, एक सूरज है ब्लू कलर का। ये जो कोंकण मंदिर है उड़ीसा का, वहां से ये इसका लोगो लिया गया। ठीक है, ये चीज आपको यहां तक समझ में आ गई है। तो एक बार हम थोड़ा सा क्विक रिवाइज करते हैं तो दैट आपको चीजें थोड़ी सी सिंक्रोनाइज होंगी। सबसे पहले मैंने क्या बताया कि 1911 में सिर्फ एक एयरलाइन थी, फिर लेकिन बाद में बहुत सारी एयरलाइंस बढ़ गई। ठीक है, बाद में 8 कंपनीज आ गई। लेकिन 1953 में गवर्नमेंट ने क्या किया, 1953 में गवर्नमेंट ने कंपनियों, सारी कंपनीज को इनको नेशनलाइज कर दिया। गवर्नमेंट ने क्या किया, सारी कंपनीज को अपने कंट्रोल में ले लिया। ठीक है, और तब गवर्नमेंट ने सिर्फ दो कंपनी बनाई, दो कंपनी बनाई, एक बनाई, एक कौन सी कंपनी बनाई थी, एक कंपनी बनाई थी Air India International, Air India, Air India International, और दूसरी कंपनी गवर्नमेंट ने कौन सी बनाई थी, इंडियन एयरलाइंस, इंडियन इंडियन एयरलाइंस, ठीक है। ये गवर्नमेंट ने दो कंपनी बनाई थी, लेकिन फिर गवर्नमेंट ने क्या किया, ये इंटरनेशनल वाली थी, ये डोमेस्टिक वाली थी। फिर गवर्नमेंट ने 2005 में इसका नाम चेंज कर दिया। गवर्नमेंट ने क्या किया, इंडियन एयरलाइंस को नाम हटा के पीछे से एयरलाइंस हटा दिया, सिर्फ इंडियन छोड़ा। क्लियर है, इतना आपको समझ में आ गया है। अब आप बोलोगे कि सर आज की तारीख में तो हमें ऐसा प्लेन दिखता ही नहीं है कि जिसमें इंडियन लिखा हो। आप बोलोगे कि सर आज की तारीख में जो हमें प्लेन दिखता है उसमें सिर्फ एयर इंडिया लिखा रहता है, आपने ये प्लेन देखा है इंडियन वाला? आज की तारीख में क्या है, ये जो इंडियन वाली ये जो कंपनी है ये एयर इंडिया की ही पेरेंट कंपनी थी, मतलब पेरेंट कंपनी एयर इंडिया थी और ये इसी की सब्सिडरी थी। तो गवर्नमेंट ने बोला कि ये दोनों कंपनी भैया अब हम ही चला रहे हैं, तो क्यों ना इन कंपनियों को मर्ज कर दिया जाए। तो 2007 में गवर्नमेंट ने क्या किया, 2007 में गवर्नमेंट ने एयर इंडिया और ये इंडियन को दोनों को मर्ज कर दिया और यहां से सिर्फ और सिर्फ एयर इंडिया बन के निकला। क्या निकला? सिर्फ और सिर्फ एयर इंडिया बन के निकला। तो आप आज की तारीख में देखोगे तो आज की तारीख में हमें एयर इंडिया दिखता है सिर्फ, यहाँ पे कहीं इंडियन भी नहीं लिखा है, ठीक है, सिर्फ एयर इंडिया दिखता है। तो 2007 में गवर्नमेंट ने इंडियन और ये जो दूसरी जो कंपनी थी इनको मर्ज करके एक कंपनी एक ही नाम दे दिया, that is Air India. Clear है, इतना आपको यहां तक समझ में आ गया है। अब यहां से थोड़ी सी और आगे चलते हैं, जो कि चीजें आपकी बुक में नहीं है। अब ये जो एयर इंडिया है ये बहुत लॉस में चले गया था, इसको बहुत ज्यादा घाटा हो रहा था, ठीक है। अब ये कंपनी सरकार के पास में, अब सरकार इस घाटे को कैसे वसूल करेगी, मतलब सरकार के पास रुपए कहां से आते? सरकार के पास रुपए आते जब मैं सरकार को टैक्स भर रहा हूं, मैं सरकार को टैक्स भर रहा हूं तो सरकार ने वो टैक्स के रुपए ही खर्च करती है, तो मेरे टैक्स के दिए गए रुपए मतलब फिर गवर्नमेंट इन घाटों को भरती थी, ये करती थी, तो अल्टीमेटली गवर्नमेंट एक बहुत ज्यादा लॉस में जा रही थी, करोड़ों का नुकसान था एयर इंडिया में। तो गवर्नमेंट ने फिर ये पॉलिसी अपनाई रिसेंटली कि हम एयर इंडिया को प्राइवेटाइज कर देते हैं, प्राइवेटाइज कर देंगे तो प्राइवेट कंपनी प्रॉफिट मेकिंग के बारे में सोचेगी और प्राइवेट कंपनी इसको एक प्रॉफिटेबल कंपनी में कन्वर्ट कर देगी, और हमारे पास में तो हम घाटे में ही चला रहे हैं, कितने सालों से घाटे में चला रहे हैं। तो फिर गवर्नमेंट ने इस कंपनी को किसको दे दिया, गवर्नमेंट ने इस कंपनी को टाटा सन्स को दे दिया वापस, ठीक है, गवर्नमेंट ने इस कंपनी को टाटा सन्स को दे दिया। और आयरनी वाली बात देखो कि ये कंपनी पहले 1930s में टाटा के पास में थी, लेकिन वो तो गवर्नमेंट ने इसको 1953 में नेशनलाइज कर दिया। गवर्नमेंट ने इस कंपनी को गवर्नमेंट ने इस कंपनी को क्या किया, टाटा से लेके अपना नाम दे दिया, दैट इज एयर इंडिया वाला अपना नाम दे दिया, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने इस कंपनी को अपने पास रख लिया, लेकिन आज वापस वही हुआ कि ये कंपनी वापस टाटा ग्रुप ने ही ले ली, ठीक। तो वही है कि दुनिया गोल है, घूम फिर के ये कंपनी किसके पास में आती है, घूम फिर के कंपनी आती है टाटा के पास में ही। क्लियर है, ये चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है, ये वाली चीज आपको यहाँ पे क्लियर होगी। नाउ आपकी बुक में एक छोटा सा बॉक्स दिया है जो कि लिखा गया है उसमें open sky policy to help Indian exporter and make their export more competitive, the government has introduced an open sky policy for cargo in April 1992.
Under this policy, foreign airlines or association of exporter can bring any any freighters to the country. अब 1992 में क्या हुआ था, आप 1992 का ईयर पे ध्यान दो। 1991 में हमने कौन से रिफॉर्म लेके आए थे? एलपीजी रिफॉर्म्स आए थे, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन वाले रिफॉर्म्स आए थे। अब जब लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन वाले रिफॉर्म्स आए थे तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने ये जो एविएशन सेक्टर है इसको भी ओपन अप किया है। तो एविएशन सेक्टर में गवर्नमेंट ने क्या बोला कि कोई भी आ सकता है, एक ओपन स्काई पॉलिसी की कोई भी फॉरेन एयरलाइंस हो या कोई एसोसिएशन ऑफ एक्सपोर्टर हो जो कि कंट्री में सामान लेके आ रहे हैं, कर रहे हैं, तो वो अपने प्लेन्स के द्वारा लेके आ सकते हैं। अगर आपको ध्यान हो तो नाइनटीन नाइंटीज़ के पहले जो हमारी इकोनॉमी थी वो बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्टेड इकोनॉमी थी। हम लाइसेंस राज बोलते थे कि अगर कुछ भी करना हो, कुछ भी बिजनेस वगैरह भी करना हो तो सरकार से पहले परमिशन लो। लेकिन 1991 के बाद से क्या हुआ, 1991 के बाद से एलपीजी रिफॉर्म आए, इकोनॉमी ओपन अप हो गई, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आने लग गए, सरकार का रोल खत्म हो गया। तो वैसे ही सरकार ने ये जो ओपन स्काई पॉलिसी भी इसलिए थी कि एविएशन सेक्टर में एक तरीके से सरकार ने छूट देना शुरू कर दी थी। क्लियर है? अब ये बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, ऑयल एंड गैस पाइपलाइन, ज्यादा दिमाग पचाने वाला टॉपिक नहीं है, छोटा सा वीडियो है, समझ लेते हैं, फटाफट खत्म करते हैं, आपको भी रिलीफ मिलेगा कि हाँ जितने टॉपिक हो उतना ज्यादा रिलीफ है, जितने जितने ज्यादा से ज्यादा हम लोग चैप्टर कवर करें उतना आपको भी अच्छा है। ठीक है। Pipelines are the most convenient and efficient mode of transporting liquid and gases over a long distance. Even solid can also be transported by pipeline after converting them into slurry. अब यहाँ पे ये कि पाइपलाइन या पाइपलाइन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जैसे क्रूड ऑयल पहुंचाना है, गैसेस पहुंचानी हो, कुछ नेचुरल गैसेस वगैरह जो रहती है एक जगह से दूसरी जगह पहुंचानी हो तो पाइपलाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। हमें ऑयल पहुंचाना हो, गैस पहुंचाना हो, कुछ भी ऐसे इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज रहते हैं तो उसमें ये पाइपलाइंस बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। अब पाइपलाइन सिर्फ और सिर्फ लिक्विड के तौर पर ही नहीं, कई बार पाइपलाइन एक सॉलिड के तौर पे भी सॉलिड्स को भी इधर से उधर पहुंचा सकती है। अब सॉलिड को कैसे, एक एग्जांपल लेते हैं कि पानी में, मतलब एक पानी का बहुत तेज बहाव है, अब उस पानी में अगर मैं थोड़ा सा कचरा डाल दूं तो कचरा भी उसके पानी के साथ में चले जाएगा ना। तो वैसे यहाँ पे जो स्लरी यूज किया गया है कि यहाँ पे हम कुछ भी चीजें अपार्ट फ्रॉम that, मतलब कुछ मिला के या कुछ हमें भेजना हो तो अपार्ट फ्रॉम द लिक्विड यहाँ पे सॉलिड भी जा सकता है। अगर यहाँ पे स्पीड से जैसे चीजें जा रही है, लाइक पानी में, वही मैंने आपको बताया कि आप खाली बॉटल रख दोगे उस पानी में, एक अच्छा तेज पानी चल रहा है और उसमें आप अपनी खाली बॉटल या बॉटल ही रख दोगे तो वो बॉटल भी उसके साथ बह जाएगी। तो ये पाइपलाइन का भी इसलिए यहाँ पे सॉलिड का इसलिए बताया गया कि पाइपलाइन में सॉलिड और लिक्विड दोनों का काम होता है। ज्यादातर लिक्विड वाली चीजें होती है, लेकिन हम सॉलिड भी एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचा सकते हैं। क्लियर है? ये वाली चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। नाउ ऑयल इंडिया लिमिटेड, जिसको कि ऑयल मतलब Oil India Limited under the administrative setup of Ministry of Petroleum and Natural Gas is engaged in exploration, production and transportation of crude oil and natural gases. ठीक है, जो Ministry of Petroleum and Natural Gas है उसके अंदर कौन है, उसके अंदर एक बॉडी है, उसके अंदर एक यूनिट है जिसको कि हम ऑयल इंडिया लिमिटेड कहते हैं। Ministry of Petroleum and Natural Resources के अंदर, उस मिनिस्ट्री के अंदर बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होंगे, बहुत सारी यूनिट्स होगी। तो इस Ministry of Petroleum and Natural Gas के अंदर ऑयल इंडिया लिमिटेड, जिसे कि मैं ऑयल कहूंगा, वो इसके अंदर आती है। और इसका क्या काम है, इस ऑयल का काम है कि ये जो नेचुरल गैस है या फिर पेट्रोलियम है, इनको एक्सप्लोर करना, इनको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना, क्रूड ऑयल का ट्रांसपोर्टेशन करना, नेचुरल गैस का ट्रांसपोर्टेशन करना, इनको एक्सप्लोर करना, और ये जो तमाम चीजें हैं, ये सारी चीजें लाइक पेट्रोलियम नेचुरल गैस से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं, ये सारी चीजों का काम कौन करता है, ये सारी चीजों का काम oil, that is Oil India Limited करता है। क्लियर? ये वाली चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। नाउ अब यहाँ पे आपकी बुक में बहुत सारी पाइपलाइंस के बारे में दिया गया है, ठीक है। उन पाइपलाइंस को हम लोग मैप पे भी अलग से मार्क करेंगे, आपकी मैप वर्क की अलग से आपको वीडियोस मिलेंगे, लेकिन क्योंकि वो इस टॉपिक में दिया है तो हम थोड़ा सा इसको हम अभी यहीं पे समझेंगे, बट आप थोड़ी सी शांति रखिए, आपको मैप की क्लासेस अलग से मिल जाएंगी कि एग्जाम्स में आपसे मैप कैसे पूछा जा सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ हम एग्जाम्पल्स देखते हैं जो आपकी बुक में दिए गए हैं पाइपलाइंस के। Pipeline covering a distance of 1157 kilometer was constructed by Oil India Limited. देखो यहाँ पे ऑयल इंडिया लिमिटेड का काम ये कि पेट्रोलियम का एक्सप्लोर देखें कि कहाँ है, फिर उसका प्रोडक्शन, फिर उसके ट्रांसपोर्टेशन और इन सारी चीजों के बारे में ध्यान रखना। तो ऑयल इंडिया लिमिटेड ने क्या किया, ऑयल इंडिया लिमिटेड ने कुछ आप समझ लो 1157 किलोमीटर की एक ये पाइपलाइन बनाई है जिसका कि काम ऑयल वगैरह इधर उधर करना है, ऑयल नेचुरल गैस वगैरह करना इधर उधर है, ठीक है। सो ये पाइपलाइन कहां पे, कहां से कहां बनी है, ये पाइपलाइन आसाम में है, ठीक है। उस जगह का नाम क्या है, उस जगह का नाम है नाहरकटिया ऑयल फील्ड, ठीक है। अगर प्रोनाउंसिएशन में इधर उधर हो जाए तो उसके लिए बख्श देना अपने टीचर को, ठीक है। नाहरकटिया ऑयल फील्ड ये जो कि आसाम में है और ये कहां पे गई है, ये आई है बिहार में, ठीक है। ये बिहार में, ये ऑयल बिहार में यहां से यहां तक ये एक पाइपलाइन बनी है। फिर लेकिन कुछ समय बाद, कुछ समय बाद 1966 में क्या हुआ, 1966 में इस पाइपलाइन को बिहार से कानपुर में भी लेके आया गया। तो ये टोटल देखो कि ऐसे बहुत सारी पाइपलाइंस बनाई हैं। ये पाइपलाइंस किसने, पाइपलाइंस किसने बनाई है, ऑयल इंडिया लिमिटेड ने ये पाइपलाइंस बनाई है ताकि natural resources, natural gas, petroleum, ये सारी चीजें हम एक जगह से दूसरी जगह लेके जा पाए। तो आसाम से बिहार, बिहार से कानपुर। अब आजादी के बाद, मतलब आजाद हुआ था तब देश, उसके बाद में ये काम हुआ था कि आसाम से बिहार तक की पाइपलाइन लेके जाना है। और फिर उसके कुछ समय बाद, कुछ साल बाद ऐसा लगा कि इस पाइपलाइन को और एक्सटेंड कर देते हैं कानपुर तक 1966 तक। 1966 में ये किया गया था।
अब जब हम मैप वर्क की क्लासेस करेंगे तो हम मैप वर्क में क्या करेंगे मैं आपको बता देता हूं। हम लोग मैप लेंगे इंडिया का और उसमें हम इनको मार्क करेंगे कि ये ऑयल फील्ड कहाँ पे है, उसमें हम मार्क करेंगे कि ये वाली ऑयल रिफाइनरी कहाँ पे है। तो तब हम वहां पे पूरा प्रॉपर मैप लेके इन चीजों को तब वहां पे समझेंगे। तो आप उसके लिए एकदम रिलीफ रह जाइए, एकदम रिलीफ रहिए। Magnet brains है तो घबराने की बात नहीं है, सारी चीजें आपको Magnet brains पर मिल जाएगी समय से पहले, ठीक। सो ये वाली चीज आपको समझ में आ गई है। देन यहाँ पे एक, एक और पाइपलाइन के बारे में बात की गई है। Recently 1256 kilometre long pipeline connecting Salaya Gujarat with Mathura UP has been constructed. It supplies crude oil from Gujarat to Punjab Jalandhar via Mathura. ठीक है, तो एक रिसेंटली एक और पाइपलाइन की बात की गई है, मतलब ये तो पुराना हो गया है तो भी, लेकिन एक पाइपलाइन की बात की गई है कि गुजरात से, मान लीजिए यहाँ पे गुजरात है, गुजरात से पंजाब तक हमें यहाँ पे लिख देते हैं तो आपको चीजें क्लियर होगी। गुजरात से पंजाब तक पाइपलाइन बनानी है वाया मथुरा, तो यहीं पे हम मथुरा ले लेते हैं। तो ये पाइपलाइन कुछ इस तरीके से यहाँ पे ऐसे करके और ऐसे बनाई गई है कि ताकि क्रूड ऑयल यहाँ पे सप्लाई किया जाए, ठीक है। सो ये ऑयल ऐसी बहुत सारे काम करती है, जहां जहां पाइपलाइंस का काम होता है वहां वहां उनको मतलब पाइपलाइंस का काम करना, सारे ये रिसोर्सेज एक जगह से दूसरे जगह जाए, इन सारी चीजों पे ध्यान देना। Oil is in the process of constructing a 660 kilometer long pipeline from Numal, uh, Numaligarh to Siliguri, ठीक है। ये कहाँ पे है? ये आसाम में है and Siliguri is in West Bengal. So Assam से लेके वेस्ट बंगाल तक भी एक और पाइपलाइन बनाना, ठीक है, ऑयल के लिए, मतलब ऑयल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैसेस के लिए ये काम oil, that is Oil India Limited कर रहा है। अगर हम हमारे चैप्टर के हेडिंग पे ही जाएं जो कि है Transport and Communication, तो हमने इस वाले पार्ट पे बहुत सारी चीजें ऑलरेडी डील कर ली है। Transport वाले पार्ट पे हम लोग ऑलरेडी बहुत सारी चीजें ऑलरेडी डील कर चुके हैं। Transport वाला पार्ट हो गया है हमारा खत्म। अब हमें जो हमारी सेकंड हेडिंग है that is communication, हमें कम्युनिकेशन वाले पार्ट को बहुत अच्छे से समझना है। और कम्युनिकेशन वाला पार्ट इजी भी है, हालांकि इजी तो Transport वाला भी था, लेकिन कम्युनिकेशन वाला भी इजी है। आप डे टू डे लाइफ में देखते ही हैं कम्युनिकेशन, मैं आपसे कम्युनिकेट ही तो कर रहा हूँ। इस वीडियो को जो भी आप देख रहे हो तो कहीं ना कहीं से हम कम्युनिकेट ही कर रहे हैं ना, मैं आपको मेरी बात आप तक पहुंचा रहा हूँ, सो मैं तो आपसे कम्युनिकेट कर ही रहा हूँ ना। तो जो भी मतलब डे टू डे लाइफ में आप चीज़ें देखते हैं, जो भी चीज़ें आप ऑब्जर्व करते हैं, जो भी चीज़ें आप करते हैं, वही हम इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं। अब अगर हम देखें सो जो इंसान है उन्होंने अलग-अलग समय पे अलग-अलग मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन को इवॉल्व किया था। जैसे एक समय पे क्या होता था, एक समय पे यही वो पक्षी हम बोलते थे कि कबूतर क्या कर रहा है, कबूतर खत लेके जा रहा है। आपने वो राजा महाराजा वाला या आपने मूवीज या आपने सीरियल्स वगैरह में देखा होगा कि कबूतर खत लेके गया, वो महल पे उसने खिड़की में गया और वो उसने खत ले लिया, है ना। सो पहले ये वाला पैटर्न बहुत ज्यादा चलता था कि हम पक्षियों के द्वारा हम हमारे खत पहुंचा दिया करते थे, ठीक। अब उस समय फोन्स भी नहीं थे, उस समय क्या नहीं थे, उस समय फोन्स नहीं थे, उस समय कुछ व्हाट्सएप वगैरह का ज़माना नहीं था। सो यही सब कुछ था, यही व्हाट्सएप है, यही फ़ोन है, यही वीडियो कॉल है, सब कुछ यही था, ठीक है। या फिर आपने ये देखा होगा कि हम किसी इंसान को भेजते थे, अब वो इंसान सात आठ दस बारह पंद्रह दिन में पहुंचता था वो खत लेके, मतलब तब तक फिर वो एक रिप्लाई देता था, फिर पंद्रह दिन बाद। तो कितना बढ़िया था। आज के ज़माने में व्हाट्सएप पे अगर रिप्लाई ना आए दस पंद्रह मिनट में तो हम बड़े ऐसे बेचैन हो जाते, कहाँ लगे थे, है ना, मतलब ये वाली चीज़ें आ जाती है फिर, ठीक। लेकिन पहले दस पंद्रह दिन का गैप होता था तो आराम आराम से बातें होती थी एक समय पे। तो पहले का समय ये था। फिर देखा जाए तो लोग अपने लोग ड्रम्स बजा के भी कम्युनिकेट करते थे। देखो कम्युनिकेट करने के अलग-अलग तरीके होते हैं। आपने ये सुना होगा कि पहले ड्रम बजा के सुनो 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 महाराज ने ये खबर दी है, तो ये ड्रम बजा के कम्युनिकेट करना। लैंग्वेजेस लोगों की अलग थी तो वो ड्रम के सहारे कई बार भी कम्युनिकेट कर लेते थे, क्या बोल रहे हैं क्या बजा रहे हैं, उससे हम लोग महसूस कर लेते थे। फिर हमने देखा कि चीज़ें थोड़ी सी और बढ़ी तो लोगों ने लिखना करना सीखा, पोस्ट ऑफिस आए, हम लोग पोस्ट ऑफिस के सहारे हम लोग खत पहुंचाने लग गए। आजकल तो पोस्ट ऑफिस का भी ज़माना गया, आजकल तो मतलब इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक इनका ज़माना आ गया है। कहाँ हम पुराने ज़माने पोस्ट ऑफिस की बात कर रहे हैं, लेकिन ये भी एक अच्छा दौर था। पोस्ट ऑफिस में हम खत भेजते थे, खत वहाँ चले जाता था पाँच छः सात दिन जो भी समय लगता था। फिर एक टाइपराइटर का ज़माना आया। अगर आपने वो राजी मूवी देखी है तो राजी मूवी में आलिया भट्ट वो करती रहती है, ठीक है। सो टाइपराइटर वगैरह इन सब का ज़माना आया, ये वाली चीज़ें भी हुई। देन अब हम न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, अब हम फ़ोन पे बात करते हैं, अब हम इंस्टाग्राम पे लाइक करते हैं, रील्स देखते हैं। तो अब ज़माना कितना बदल गया है, ठीक है। अब मैं आप यूट्यूब के ज़रिए, मतलब आप यूट्यूब के ज़रिए आप मेरी बातें सुन रहे हैं, मैं आपसे इसके थ्रू कम्युनिकेट कर रहा हूँ मेरी बातें। तो टेक्नोलॉजी के आने से बहुत सारी चीज़ों में परिवर्तन आया है। आप अपने पेरेंट्स से पूछेंगे, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि जो हमारे पेरेंट्स वाली जनरेशन है ना, उन्होंने ये वाला दौर भी देखा है, उन्होंने ये वाला दौर बहुत अच्छे से देखा है, उन्होंने ये वाला दौर अच्छे से देखा है, उन्होंने ये वाला दौर भी बहुत अच्छे से देखा है। और जो हमारे पेरेंट्स ने आज के टाइम पे Instagram, video call, Zoom meeting, ये वाला दौर भी बहुत अच्छे से देखा है। तो जो हमारे पेरेंट्स वाली जो जनरेशन है ना, उन्होंने पहले वाला दौर और आज का जो हमारा मॉडर्न युग है वो दोनों देखा है। अब जो हमारी जनरेशन है, जो आपकी जनरेशन है, जो अपनी जनरेशन है, हम लोगों ने टेक्नोलॉजी वाला युग ज़्यादा देखा है कंपेरेबल टू that. ऑल्दो आपने भी देखा होगा पहले वो लैंडलाइन था, हम उससे बात करते थे, पहले भी इतना वीडियो कॉल का वो नहीं था, लेकिन हाँ हम इतने पुराने ज़माने में नहीं गए, है ना, हम उस वाले युग में नहीं गए। सो कम्युनिकेशन के मीडियम अलग-अलग तरीके से इवॉल्व होते रहे समय-समय के अनुसार, और जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ी है वैसे वैसे चीज़ें बढ़ी है। और आज नहीं, आज से 10 साल बाद भी कुछ और अलग-अलग चीज़ें आ जाएंगी। हमें लग रहा है कि नहीं अब यही रहेगा, यही इंस्टाग्राम, यही फेसबुक, लेकिन you never know 10 साल बाद टेक्नोलॉजी हमें क्या करवा दे, ठीक है। सो 10 साल बाद और कुछ कम्युनिकेशन के और अलग-अलग मीडियम्स आ जाएंगे। Human beings have evolved different methods of communication over a time. Development in the field of science and technology has significantly contributed in bringing about revolution in the field of communication. People use different mode of communication to convey the messages. वही है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने बहुत सारी चीजें बदल दी है। यू टर्न या कंप्लीटली हम कहें रिवॉल्यूशनलाइज अगर किसी ने चीजों को किया है तो टेक्नोलॉजी ने किया है, तो इनका एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। Now on the basis of scale and quality, the mode of communication can be divided into two categories. Means of communication एक पर्सनल होता है, एक मास लेवल पे होता है। अब आपकी बुक में कम्युनिकेशन को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक होता है पर्सनल लेवल पे कम्युनिकेशन, एक होता है मास लेवल पे कम्युनिकेशन, ठीक है। On the basis of scale and quality the mode of communication can be divided into following categories, personal और उस पे। अब पर्सनली, जब मैं पर्सनली किसी इंसान से कम्युनिकेट कर रहा हूं, मैं लेटर के थ्रू कम्युनिकेट कर सकता हूं, मैं टेलीफोन, मैं टेलीग्राम, फैक्स, ईमेल, इंटरनेट पे बहुत सारी लाइक व्हाट्सएप वगैरह, ये जितनी भी चीजें हैं इनके द्वारा मैं पर्सनली किसी से भी कम्युनिकेट कर सकता हूं, ठीक है। सो ये पर्सनल मोड ऑफ कम्युनिकेशन हो गया है। देन मास लेवल पे रेडियो आपने देखा, टेलीविजन, सिनेमा, सैटेलाइट, न्यूज़पेपर, ठीक, magazines, public meeting, seminars, conferences, ये क्या है? ये मास लेवल पे यहाँ पे कम्युनिकेशन हो रहा है। हम जो मूवी देखने जा रहे हैं, अगर आप मूवी देख रहे हैं तो वो मूवी क्या है? वो एक तरीके से वो मूवी हम तक उसका मैसेज वो हमें कम्युनिकेट ही तो हो रहा है। आप लोग मेरा वीडियोस देख रहे हैं तो आप मेरी बात आप तक पहुंच तो पा रही है, ठीक है। सो ये मास लेवल कम्युनिकेशन है, या बहुत सारे लोग देख रहे हैं या बहुत सारे लोग देख रहे होते हैं। जरूरी नहीं है हमारा फेस टू फेस इंटरेक्शन हो, यहाँ पे हम आमने सामने बैठे हो, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे लोगों को बातें पहुंचाई जाती है। लाइक अगर एक समय पे रेडियो हुआ करता था, ठीक है, जैसे पर्सनल कम्युनिकेशन वाली बात आ गई कि फोन पे बात कर रहा है आदमी, और ये लोग मूवी में क्या देख रहे हैं, ये लोग मूवी देख रहे हैं एक सिनेमा हॉल में बैठ के। सो ये मास लेवल पे ये कम्युनिकेशन हो गया, ठीक है। सो इन दोनों का डिफरेंस भी आपको यहाँ पे समझ में आ गया, इन दोनों में भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ये वाली चीज भी आपको यहाँ पे समझ में आ गई है।
नाउ अब हम थोड़ा सा पर्सनल कम्युनिकेशन सिस्टम और मास कम्युनिकेशन सिस्टम को थोड़ा सा और डिफ्रेंशिएट करके और थोड़ा सा ब्रीफ में जाके हम इनको थोड़ी सी समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले personal communication system. Among all personal communication system, internet is a most effective and advanced one. It is widely used in urban areas. It enables the user to establish direct contact through email to get access to world of knowledge and information. It is increasingly used for e-commerce, carrying on carrying out of money and transactions. ठीक है, जो पर्सनल कम्युनिकेशन है, पर्सनल कम्युनिकेशन हम पर्सनली चीज़ों को कर रहे हैं, हम पर्सनली कम्युनिकेट कर रहे हैं, उसमें इंटरनेट का बहुत बड़ा रोल है। चाहे आप वीडियो कॉल देख लो, चाहे आप जूम मीटिंग देख लो, इंटरनेट नहीं होता तो मतलब वो बात नहीं होती। आपको ध्यान है एक समय पे ये होता था कि बात जब बैलेंस चलता था, अगर आपको नहीं ध्यान हो तो आप किसी से अपने बड़े भाई बहन से पूछना, आपके बड़े भाई बहन को पता होगा, या किसी रिलेटिव से पूछना। एक समय पे ऐसा था, आज के टाइम पे इंटरनेट सस्ता है। एक समय पे तो ऐसा था कि पूरे महीने का एक जीबी डेटा मिलता था और क्या करते थे, ऑन करते थे, व्हाट्सएप पे मैसेज आ गया, वापस नेट को ऑफ कर देते थे कि एक महीने तक हमें एक जीबी डेटा चलाना है। और आज की तारीख में वो एक जीबी डेटा एक दिन का भी कम पड़ता है, क्योंकि हम व्हाट्सएप, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, इतनी सारी चीज़ें हो गई है, ऑनलाइन क्लासेस होती हैं आप लोगों की, तो ये तमाम चीज़ें में वो एक दिन में एक जीबी डेटा हमें कम पड़ने लग जाता है। और वही एक समय ऐसा था, मतलब आप ये समझो आज से दस साल पहले, ज़्यादा समय पहले मत जाओ, सात आठ साल पहले चले जाओ, आठ साल पहले चले जाओ, ठीक है, वो एक जीबी डेटा हम लोग एक महीने तक चलाया करते थे। लेकिन आज की तारीख में इंटरनेट सस्ता हो गया, ठीक है। तो इंटरनेट ने बहुत सारी चीज़ें हमारे लिए आसान कर दी है। हम बहुत सारी चीज़ें लाइक ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है, कार्ड के ज़रिए कुछ भी बुला सकते हैं, अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, कुछ भी हो, हमारे लिए इंटरनेट ने चीज़ें आसान बहुत ज़्यादा कर दी है। The internet is like a huge central warehouse of data with detailed information of various items. The network through internet and email provide an efficient access to inform information at a, at a comparatively low cost. It enables us the basic facility of direct communication. वही इंटरनेट की बात है कि एक वेयर हाउस है इंफॉर्मेशन का, एक वेयर हाउस है डेटा का, यहाँ हर तरीके की इंफॉर्मेशन मिल जाती है। और कंपेरेबल हम कहीं बाहर जाके वो इन्फॉर्मेशन देखेंगे तो ज़्यादा रुपए खर्च होंगे, हम अब घर बैठे बैठे देख लेते हैं कौन सा डॉक्टर अच्छा है, कहाँ दिखाना है, क्या करना है, घूमने जा रहे हैं तो पहले से चीज़ें देख के रख लेते हैं। तो इंटरनेट ने बहुत सारी चीज़ें हमारे लिए आसान कर दी है और वन ऑन वन कहीं ना कहीं जो कम्युनिकेशन है उस कम्युनिकेशन को बहुत स्मूथ कर दिया है, कम्युनिकेशन को इंटरनेट ने बहुत ज़्यादा स्मूथ कर दिया गया है। सो ये था पर्सनल कम्युनिकेशन की कहानी। पर्सनल कम्युनिकेशन की जो कहानी मुझे आपको सुनानी थी वो आपने सुन ली।
अब बारी आती है मास कम्युनिकेशन सिस्टम की, ठीक है, कि मास कम्युनिकेशन सिस्टम क्या है। मास कम्युनिकेशन सिस्टम जब बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोग को तक कोई बात पहुंचाई जा रही हो तो वो हो गया मास कम्युनिकेशन सिस्टम। लाइक आपके प्रिंसिपल लेक्चर दे रहे हैं, आपके प्रिंसिपल आपकी मॉर्निंग असेंबली के बाद में भाषण दे रहे हैं, जिसमें यूजुअली आप लोग बोर होते हैं, लाइन में खड़े खड़े नींद आने लगती है, आप सोचते हैं प्लीज़ आज थोड़ा सा कम बोलो ना, मुझे सोना है, मतलब क्लास में जाना है, मुझे सोना है, क्लास में जाना है, कम बोली ना प्रिंसिपल सर या प्रिंसिपल मैम। सो जो आपके प्रिंसिपल जो वहाँ से लेक्चर दे रहे होते हैं स्टेज पे असेंबली के दौरान पे, वो मास कम्युनिकेशन हो गया, क्योंकि वो एक पूरी मास को एंटरटेन कर रहे हैं, वो एक पूरी मास से कम्युनिकेट कर रहे हैं। ऑल्दो ये कम्युनिकेशन वन वे भी है, मतलब वो अपनी बात कह रहे हैं, आप, आप उन तक अपनी बात नहीं पहुंचा पा रहे हो, लेकिन वो तो कम्युनिकेट कर रहे हैं ना आप लोगों के पास में। जैसे आप लोग ये वीडियो देख रहे हो तो मैं तो आप लोगों के पास कम्युनिकेट कर रहा हूँ ना। जैसे आप लोग मूवीज देख रहे हो, जैसे आप रेडियोज, ये रेडियो का है जो रेडियो ब्रॉडकास्टिंग अगर आपने देखा होगा, वही अगर आपने तो नहीं देखा होगा तो आपके पेरेंट्स ने देखा होगा। रेडियो एक समय पे बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा एकदम कहो कि लाइमलाइट में था, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा लाइमलाइट में था कि रेडियो घर में होना चाहिए। मेरे नाना जी के आज भी है, मेरे नाना जी आज भी वो रेडियो लगा लेते हैं शाम को सात बजे और वो न्यूज़ वो पंद्रह मिनट ज़रूर सुनते हैं जो भी वो रेडियो पे आती है। तो मैंने तो रेडियो देखा भी है, इनफैक्ट मैं आज भी जाता हूँ तो वो रेडियो में वो सात बजे, मतलब if I am not wrong सात या आठ बजे के समथिंग वो पंद्रह मिनट या बीस मिनट वो न्यूज़ सुना करते हैं जो भी वो बोला करते हैं, ठीक है, जो भी न्यूज़ आती है, ठीक। सो रेडियो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Now radio broadcasting, radio broadcasting की थोड़ी सी हिस्ट्री जान लेते हैं। Radio broadcasting started in India in 1923 by Radio Club of Bombay. जो रेडियो ब्रॉडकास्टिंग के 1923 में स्टार्ट किया गया है, किसके द्वारा? By Radio Club of Bombay. Since then, it has gained immense popularity and changed the socio-cultural life of the people. Within no time, it made a place in every household of the country. ठीक है, रेडियो ने बहुत सारा बदलाव लेके आ गया। आप खुद सोचो ना, 1923 में, 1920, 1923 में हमें इंफॉर्मेशन मिल रही है कि क्या हो रहा है। वो समय ऐसा था कि वहीं पे वही वाली बात है, वो खत वाली बात है कि आज अगर वो कोई खत लेके हमारा गया तो 15 दिन बाद में ही हमें पता है कि रिप्लाई आएगा या एक महीने बाद आएगा। अब यहाँ पे हमें रेडियो में पूरे देश की खबर सुनने को मिल रही है, थोड़ी बहुत विदेश की खबर सुनने को मिल रही है। तो लोगों का माइंडसेट बदला, लोग बड़े खुश होने लगे कि हमें पता चल रहा है। और ये वो दौर था जब अंग्रेज हमारे ऊपर राज कर रहे थे, ठीक है, तब हमें खबर मिल रही थी कहाँ क्या हो रहा है, क्या नहीं है, क्या है, ठीक है। तो लोगों का एक अलग पर्सपेक्टिव बनने लगा, लोगों का एक सोशियो कल्चर चेंज होने लगा। लोग बहुत ज़्यादा इस चीज़ से अट्रैक्ट हुए कि भले वो पंद्रह मिनट की खबरें हैं, लेकिन हमें पंद्रह मिनट में ये तो पता चल रहा है कि हमारे देश में हो क्या रहा है। सो, ये रेडियो ने उस समय पे एकदम एक इमेंस पॉपुलैरिटी गेन कर ली थी। रेडियो एक अपने आप में बहुत फेमस हो गया था। Government has took this opportunity and brought this popular mode of communication under its control in 1930s under Indian Broadcasting System. अब 1930s में क्या हुआ था, इन्होंने गवर्नमेंट ने अपने कंट्रोल में चीज़ें ले ली थी। पहले रेडियो क्लब ऑफ बॉम्बे ने ये चीज़ें शुरू करी थी, लेकिन फिर बाद में गवर्नमेंट ने अपने कंट्रोल में ये चीज़ें ले ली थी। जब अंग्रेज लोग थे उन्होंने अपने कंट्रोल में उन्होंने धीरे धीरे ऐसे चीज़ें ले ली थी। Now it was changed to All India Radio in 1936 and Akashvani in 1957. तो आज़ादी के बाद में ये आकाशवाणी के नाम से फेमस हुआ, that is 1957 में, ठीक है। और 1936 में ऑल इंडिया रेडियो का नाम गया, देन आकाशवाणी 1957। अब आकाशवाणी आज़ादी के बाद की चीज हो गई है। All radio broadcast a variety of program related to information, education and entertainment. Special news bulletins are also broadcast at specific occasions like season, like sessions of parliament and state legislature. वही है कि रेडियो पे वही कि हमें सारी चीज़ें सुनने को मिल रही थी, चाहे वो एजुकेशन से हो, पार्लियामेंट के सेशन से हो, स्टेट लेजिस्लेचर के सेशन से हो। पहले लोगों के पास कहाँ टीवी थी, आप सोचो जब देश आज़ाद हुआ तब कहाँ हम लोग इतने एडवांस थे, लेकिन रेडियो के सहारे हमें पता चल रहा था कि हमारे प्रधानमंत्री क्या कर रहे हैं, हमारी सरकार हमारे लिए क्या कर रही है, हमारे राज्य की सरकार हमारे लिए क्या कर रही है, संसद का कौन सा सत्र चल रहा है, संसद में कौन से बिल पास हुए, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। उस समय पे आपको ध्यान हो तो चाइना के साथ हमारे 1962 वगैरह में जब हमारे युद्ध थे, चाइना फिर देन पाकिस्तान, तो उस समय पे ये सारी चीज़ें हमें पता चल रहा था कि क्या हो रहा है। तो तब रेडियो ने एक तरीके से लोगों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट किया। अब हम थोड़ा सा समझते हैं टेलीविज़न के बारे में, ठीक है। अब थोड़ा सा टेलीविज़न के बारे में समझने की कोशिश करते हैं। मैं थोड़ा सा डिटेल में जा रहा हूँ, आपको to the point to to be very precise रहना है, ठीक। आपको पेपर में जितना लिखना उतना ही, लेकिन आप अभी एक हॉलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग के लिए लिख लो ताकि क्वेश्चन आए और पाँच नंबर में आए तो आप पेज भर सको, आप मतलब अच्छे से लिख सको उसको, पॉइंट्स बना बना के बना पेज भर सको। इन द सेंस मैंने ऐसे नहीं बोला, लेकिन आप पॉइंट्स बना के सिस्टमेटिक वे में आप उसको लिख सको। Now, television broadcasting has emerged as most effective audio-visual medium for disseminating information and educating masses. Initially, TV services were limited to only national capital where it began in 1959. After 1972, several centers became operational. अब जो टेलीविजन है, टेलीविजन में यह है कि आप ऑडियो सुन रहे हो, साथ ही साथ में विजुअल भी देख रहे हो। अब रेडियो में यह है कि हम सिर्फ आवाज़ सुन पा रहे हैं, देख नहीं पा रहे हैं। लेकिन जो टेलीविजन है उसने एक रोल ये अच्छा किया कि हम आवाज़ भी सुन पा रहे हैं, हम देख भी पा रहे हैं। तो 1959 में टेलीविजन का एक थोड़ा सा अच्छा खासा जन्म होता है इंडिया के सेंस में।
और पहले इनिशियली क्या था, इनिशियली कैपिटल दिल्ली वगैरह में यहीं पे टेलीविजन का अच्छा खासा रोल था, ये थोड़ा सा डेवलप माना जाता था, लेकिन फिर उसके बाद मतलब डेवलप सिटीज, फिर 1972 में ये अलग-अलग शहरों में गया, अलग-अलग जगह टेलीविजन का काम हुआ। गांव में तब भी नहीं जा पाए क्योंकि बिजली रहती नहीं थी, टेलीविजन का भी क्या ही करेंगे। मतलब आप ये सोचो कि आज के तारीख में भी बिजलियां कटती हैं, आज के टाइम पे भी हम 24/7 बिजली नहीं दे पाते हैं। और कुछ जगहें तो ऐसी है कि 24/7 छोड़ो कि 8 8 5 5 3 3 घंटे मिलती है, ठीक है। मतलब गर्मियों में ये बहुत नॉर्मल है कि 12 घंटे ही बिजली मिलेगी, 12 घंटे बिजली कटेगी या 14 आवर्स बिजली मिलेगी, ऐसा गांव में बिल्कुल आज भी होता है। लेकिन कुछ जगह तो ऐसी है जहाँ बिजली गई नहीं है या 2-3 घंटे ही मिलती है, ठीक। In 1976 TV was de-linked from All India Radio and got a separate identity as a Doordarshan. ठीक है, पहले टीवी और ऑल इंडिया रेडियो दोनों से एक दूसरे से लिंक थे, लेकिन 1976 में टीवी और ये अलग हो गए थे, रेडियो that is Akashvani और टीवी दूरदर्शन की दूरदर्शन पे देखते हैं सरकार की जो न्यूज़ पब्लिश होती है हम उसको देखने लग जाते थे, ठीक है। तो टीवी हो गया दूरदर्शन, उसे दूरदर्शन के नाम से जाना लगा, रेडियो आकाशवाणी, ये दोनों सेपरेट हो गए 1976 में, इनको सेपरेट कर दिया गया। इनिशियली ये जो कम्युनिकेशन के सिस्टम थे ये साथ में मतलब मर्ज होके वैसे ही चल रहे थे। नाउ अब हम थोड़ा सा सैटेलाइट के बारे में पढ़ेंगे, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करो, इंपॉर्टेंट भी है, इजी भी है, कंफ्यूज मत होना। बुक्स में कुछ टर्म्स लिखे तो उससे आप नहीं तो कंफ्यूज हो जाओ। जितना मैं समझाना चाह रहा हूँ उसे थोड़ा सा यहाँ पे आप समझने की कोशिश करें। Satellites are mode of communication in themselves as well as they regulate the use of other means of communication. However, the use of satellite is getting a continuous and synoptic view of larger area and made a satellite communication very vital for a country due to economic and strategic reason. Satellite images can be used for weather forecast, monitoring of natural calamities, surveillance of borders, etc. जो सैटेलाइट है वो अपने आप में कम्युनिकेशन है और जो दूसरी कम्युनिकेशन है वो भी सैटेलाइट के जरिए होती है, ठीक है। दूसरी कम्युनिकेशन हमारी टीवीज वगैरह हो गई, हमारे हम जो ये सर्विलियंस करते हैं कि बॉर्डर पे क्या स्थिति है, तो सैटेलाइट के माध्यम से हम इमेजेस वगैरह को देखते हैं। आप नहीं देखते वो रिपोर्टर दिखाते हैं हमने सैटेलाइट के माध्यम से देखा है कि यहाँ युद्ध हो गया है, आप ऐसे इमेजेस देखते हैं ना। तो सैटेलाइट हमें चाहे नेचुरल कैलामिटीज की, समुद्र में हम देख रहे हैं कि समुद्र में तेज लहरें चल रही है, तो कोई समुद्र में तैर के थोड़ा ना आया कि उसे पता है कि तेज लहरें चल रही। सैटेलाइट्स के द्वारा हमें पता चल रहा है कि हाँ समुद्र में कुछ हलचल हो रही है, यहाँ पे बाढ़ आ सकती है, या युद्ध होने वाला होता है तो सैटेलाइट इमेजेस के द्वारा पता चल रहा है कि वहां दूर से पाकिस्तान वाले यहां अप्रोच कर रहे हैं, ऐसा कुछ होने वाला है, ठीक है। सो सैटेलाइट एक अपने आप में कम्युनिकेशन है और जो दूसरी कम्युनिकेशन है उसमें भी सैटेलाइट बहुत ज्यादा हेल्प करता है। Now on the basis of config-, configuration and the purpose, satellite system in India can be grouped into. अब सैटेलाइट सिस्टम भी जो है ना उसको दो उसमें डिवाइड किया गया है, ठीक है, क्योंकि वही मैंने बोला कि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी एडवांस होती है वैसे वैसे नई नई चीजें डेवलप होती है। तो सैटेलाइट को भी दो ग्रुप में डिवाइड किया गया है। पहला है इंडियन नेशनल सैटेलाइट सिस्टम और दूसरा है Indian remote sensing satellite system, जिसको कि हम आईआरएस कहते हैं, Indian remote sensing satellite system IRS and Indian national satellite system. The Indian National Satellite System, which was established in 1983, is a multi-purpose satellite system for telecommunication, meteorological observation and for various data and program. अब यहाँ पे क्या है आपको मैं बताता हूँ, आपको सिर्फ इन दोनों के पर्पस ध्यान करना है कि इस सैटेलाइट का क्या पर्पस है और इस वाले सैटेलाइट का क्या पर्पस है। अभी के लिए सिर्फ आपको ये ध्यान कर, इतना ध्यान रखना है कि इन दोनों सैटेलाइट के पर्पस क्या है, बस। क्लास ट्वेल्थ लेवल पे अभी हमें इतना ही ध्यान रखना है। फिर जब आप हायर स्टडीज के लिए जाएंगे तब आप और डिटेल में पढ़ेंगे कि सैटेलाइट लॉन्च कैसे होते हैं, वो सब आप साइंस एंड टेक में पढ़ेंगे, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में पढ़ेंगे वो सारी चीजें। अभी आपको बस ये ध्यान रखना है कि इन दोनों सैटेलाइट का पर्पस क्या है। तो जो इंडियन नेशनल सैटेलाइट सिस्टम है ये जो है इसके बहुत सारे काम है, बहुत सारे काम इन द सेंस ये टेलीकम्युनिकेशन के बारे में, मतलब ये जो आप लोग जो देखते हो मूवी वगैरह, ये जो टेलीकम्युनिकेशन है इस चीज का ध्यान रखता है। फिर इसके बाद में ये बाढ़, आंधी, तूफान, इन चीजों के बारे में ध्यान रखता है। तो ये जो इंडियन नेशनल सैटेलाइट सिस्टम है इसके बहुत सारे फंक्शन है, चाहे टेलीकम्युनिकेशन हो, चाहे आपका एंटरटेनमेंट वाला हो, चाहे मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट वाला हो, ये बहुत सारे काम करता है। वहीं Indian remote sensing satellite system that is I R S, I R S satellite system became operational with the launching of I R S A in March 1988 in Russia. ठीक है, अब यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, मैं आपको एक चीज बताता हूँ, कंफ्यूज नहीं होना है। ये वाला जो हमारा सैटेलाइट सिस्टम था, हमारा इंडियन नेशनल सैटेलाइट सिस्टम, ये 1983 में लॉन्च हो गया। और जो हमारा दूसरा वाला जो सैटेलाइट सिस्टम है that is Indian remote sensing satellite system जो है वो 1988 में लॉन्च हुआ। अब 1988 में जब हम लोग सैटेलाइट लॉन्च करते हैं तो इंडिया के पास में तब इतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी वगैरह नहीं थी, तो हमने हमारा सैटेलाइट जो कि रशिया, हमारे, हमारे रशिया से अच्छे रिलेशन थे, तो रशिया ने हमारे लिए उनके स्पेस स्टेशन से हमारे लिए उन्होंने सैटेलाइट लॉन्च किया। ठीक है, और वो कौन सा सैटेलाइट था? I R S I A. ठीक है, I R S I A मतलब ये सैटेलाइट का नाम था। ठीक है, Indian remote sensing satellite I A. ठीक, ये उस सैटेलाइट का नाम था जो कि रशिया ने लॉन्च किया था इंडिया के लिए। क्लियर है? अब इंडियन रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट का क्या काम है आपको ये ध्यान रखना है। ठीक है, ये 1988 में इसका लॉन्च हुआ है और उसका लॉन्च कब हुआ है? 1983 में लॉन्च हुआ है। दैट इज इंडियन कौन सा वाला सैटेलाइट है? That is Indian national satellite system, इसका 1983 में इसका लॉन्च हुआ है। क्लियर?
Now these are very helpful in management of natural resources. ये वाला जो इंडियन रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है ये नेचुरल रिसोर्सेज के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है कि कहीं मतलब ये सारी चीज़ों पे ऐसे नेचुरल रिसोर्सेज पे नज़र रखते हैं, एग्रीकल्चर पे देखते हैं, जियोलॉजी वाला देखते हैं, फिर साथ ही साथ में ये देख रहे हैं कहाँ बारिश हो रही नहीं हो रही है, बाढ़ आ रही है नहीं आ रही है, माउंटेन्स पे ध्यान नज़र बना के रखना। तो ये जो नेचुरल रिसोर्सेज है, पेट्रोलियम कहाँ है, ये उन पे अपनी नज़र बना के रखते हैं। और जो इंडियन नेशनल सैटेलाइट सिस्टम है वो उसके बहुत सारे काम है, लाइक वो टेली कम्युनिकेशन का भी काम कर रहे हैं, वो उनके अलग अलग पर्पसेज हैं। और ये जो है ये नेचुरल रिसोर्सेज पे, इनकी नेचुरल रिसोर्सेज के बेसिकली नेचुरल रिसोर्सेज पे नज़र बनाने के लिए इंडियन रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट का लॉन्च हुआ है। अब ये जो सैटेलाइट लॉन्च होते हैं तो इनके अलग अलग व्हीकल, तो जैसे इंडिया ने भी एक अपना एक व्हीकल बनाया है सैटेलाइट लॉन्च करने के लिए, that is PSLV, polar satellite launch vehicle. जब भी हम सैटेलाइट लॉन्च करते हैं तो उनके एक व्हीकल होता है। आपको कहीं जाना होता है तो आप किसी व्हीकल, आप किसी गाड़ी में बैठ के जाओगे ना, अगर दूर कहीं जाना है तो गाड़ी में बैठ के जाओगे, पास में होगा तो पैदल जाओगे। अब सैटेलाइट को तो बहुत दूर जाना है तो सैटेलाइट का भी एक व्हीकल होगा। तो इंडिया का जो सैटेलाइट का व्हीकल है वो है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक है। मतलब अब तो बहुत सारे हैं, लेकिन इनिशियली इंडिया ने अपना इनिशियली मतलब पहले के समय जब हमारा देश आजाद हुआ था, जब हमने मतलब जब आप ऐसा समझो कि इसरो नया नया था, तब ये पीएसएलवी वाला जब ज्यादा चल रहा था, अब तो बहुत सारे सैटेलाइट व्हीकल आ गए हैं। क्लियर है ये वाली सारी चीजें? I hope आपको क्लियर हो गई होंगी, सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। इसी के साथ में आपको खुश इसलिए हो जाना है क्योंकि हमने किया है चैप्टर कंप्लीट। अब चैप्टर अगर कंप्लीट हो गया है तो क्यों ना इसका एक रिवीजन कर ले, मतलब एक रिवीजन, क्विक रिवीजन कर लेते हैं हम लोग, तो सो that आपको थोड़ी सी और आसानी हो जाएगी। तो Transport and Communication में अभी तक हमने क्या देखा है, चैप्टर कंप्लीट हो चुका है हमारा, एक क्विक रिवीजन करेंगे पांच मिनट के अंदर अंदर। Transport and Communication में हमने देखा था, सबसे पहले हमने बात की थी ट्रांसपोर्ट के बारे में। तो ट्रांसपोर्ट में मैंने आपको क्या क्या बताया था, Transport and Communication में हम लोग ट्रांसपोर्ट में हमने बात की थी, सबसे पहले हमने बात की थी रोड्स की। तो रोड्स में हमने क्या क्या डिस्कस किया था, रोड्स में जो चीजें आपको ध्यान रखनी है कि नेशनल हाईवे क्या होता है, नेशनल हाईवे क्या होता है, स्टेट हाईवे क्या होता है, डिस्ट्रिक्ट रोड, रूरल रोड्स, ठीक है, और जो बॉर्डर ऑर्गेनाइजेशंस, जो बॉर्डर वाले जो रोड्स होते हैं, अदर अदर रोड्स जो हैं, उनको भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। साथ ही साथ इसमें हमको क्या देखना है, इसमें हमको गोल्डन क्वाड्रिलेटरल हमने देखा था, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल हमने देखा था। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल क्या है, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल जो मेन सिटीज को कनेक्ट कर रहा है, लाइक यहाँ पे दिल्ली, मुंबई, चेन्नई एंड कोलकाता, तो ऐसा ये चार मेजर सिटीज को कनेक्ट कर रहा है, वो है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल। इसको हम मैप पे भी मार्क करेंगे, जब हम मैप वर्क का एक अलग से वीडियो बनाएंगे तब मैं आपको गोल्डन क्वाड्रिलेटरल का बता दूंगा। साथ ही साथ हमको यहाँ पे हमने क्या देखा था, नॉर्थ साउथ, नॉर्थ साउथ और east west corridor, north south and East west corridor and east west and east west corridor, north south and east west corridor हमने देखा था कि कैसे कश्मीर से कन्याकुमारी और यहाँ पोरबंदर से सिलचर जैसे गुजरात से लाइक आसाम, यहाँ पे जो कनेक्शन है, मतलब लाइक ये north south east west corridor जो है हमने इसमें देखा था। ठीक है, ये वाली चीज भी आपको क्लियर हो गई है। Then हमने बात किसकी की थी, हमने बात की थी इसके बाद में रेलवेज के बारे में हमने बात की थी। ठीक है, तो हमने रेलवेज के बारे में डिस्कस किया। रेलवेज में हमने क्या डिस्कस किया कि पहले कोल वाली चलती थी, then diesel and electric वाली रेलवेज आने लगी, फिर Vande Bharat express, bullet train की जो कि आपकी बुक में नहीं है लेकिन मैंने आपको बताया था। हमने मेट्रोज के बारे में बात की, ट्रेन चीपेस्ट है, ट्रेन से बहुत ज्यादा गुड्स हम लोग इधर से उधर करते हैं, ये तमाम चीजें के बारे में हम बात कर चुके हैं। Then railways के बाद हमने किसके बारे में बात की है, रेलवेज के बारे में हमने बात की है वाटरवेज पे। और वाटरवेज पे हमने क्या बात की है, वाटरवेज पे हमने बात की थी, इसको यहां पे कर देता हूं मैं, वाटरवेज में हमने बात की थी इनलैंड वाटरवेज और ओशियनिक वाटरवेज। इनलैंड वाटरवेज क्या होते हैं, जो कि हम किसी देश में ही नदी के सहारे हम एक जगह से दूसरी जगह सामान पहुंचा रहे हैं। लाइक गंगा नदी में ही हमने एक घाट से हम दूसरे घाट पे जब हम सामान पहुंचा रहे हैं वो इनलैंड वाटरवेज हो गया, जिसका कि अभी एक परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है इंडिया में, जिसको कि लेकिन और डेवलप करने की आवश्यकता है। और एक ओशियनिक रूट है जिससे कि हमारे मेजर एक्सपोर्ट्स होते हैं। ये चीज भी आपको क्लियर हो गई। Then हमने क्या बात की थी, इनके बाद में हमने किस बारे में बात कर ली, हमने रोड्स के बारे में बात कर ली, हमने वाटरवे, रेलवे, then हमने एयर Transport के बारे में बात की। ठीक है, एयर Transport पे हमने एयर इंडिया के बारे में बात की और साथ ही साथ में बताया कि एयर Transport क्यों इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके थे। Then हम फिर उस पे के बाद में हम आए ऑयल एंड गैस पाइपलाइन पे। ऑयल एंड गैस पाइपलाइन को हमने बहुत अच्छे से समझा। ऑयल एंड गैस पाइपलाइन एक बहुत ही छोटा सा टॉपिक था, लेकिन हमने इस चीज के बारे में भी डिस्कस किया। सो ये था पूरा Transport वाला। फिर इसके बाद में हमने आए हम कम्युनिकेशन पे, तो हमने कम्युनिकेशन पे जो कि हमने इसी वीडियो में डिस्कस किया कि कम्युनिकेशन समय के साथ साथ में कैसे इवॉल्व हुआ है, ये सारी चीजें भी हमने मतलब पढ़ ली है। साथ ही साथ इसमें हमने एक चीज एड ऑन पढ़ी है, वो हमने सैटेलाइट्स के बारे में पढ़ा है कि सैटेलाइट्स क्या है, सैटेलाइट्स क्यों इंपॉर्टेंट है, इन सारी चीजों के बारे में पढ़ी। अब कम्युनिकेशन में भी रेडियो वगैरह सब पढ़ा, अभी पढ़ा है ना, पंद्रह बीस मिनट पहले पढ़ा, भूलना नहीं है आप लोगों को, ठीक। तो ये तमाम टॉपिक हमने इस पूरे चैप्टर में पढ़े हैं और अब आप एकदम रिलैक्स हो जाइए, एकदम फ्री हो जाइए, गहरी सांस ले लीजिए। आपका यहाँ पे होता है चैप्टर समाप्त। नेक्स्ट वीडियो से हम करेंगे नए चैप्टर की हमारी शुरुआत। सो Magnet Brains के वीडियोस आप लोग यूट्यूब से तो एक्सेस कर ही सकते हैं, बट बहुत बार ये होता है कि आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पाते हैं। तो इसका सोल्यूशन भी Magnet Brains लेके आया है, वो है Magnet Brains की वेबसाइट। Magnet Brains की वेबसाइट पे पहुंचने के लिए सिंपली आप लोग गूगल पे जाइए, गूगल पे आप magnet brains डॉट कॉम लिख के सर्च पर क्लिक कीजिए।
जैसे ही आप Magnet Brains dot com लिख के सर्च पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको नजर आएगा। यहाँ नीचे दिया गया होगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज, या CBSE state board Hindi medium, olympiad, NTSE, CBSE English medium, यहाँ सभी चीजें मेंशन होगी। सपोज कीजिए कि आपको सीबीएसई इंग्लिश मीडियम की पढ़ाई करनी है, तो जैसे ही आप सीबीएसई इंग्लिश मीडियम पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे तमाम क्लासेस आपको नीचे दिख जाएंगे। यहाँ पे सारी क्लासेस नीचे मेंशन्ड है। आपको जिस भी क्लास की पढ़ाई करनी हो आप उस क्लास पे क्लिक कर सकते हैं। सपोज मुझे क्लास ट्वेल्थ की पढ़ाई करनी है, तो जैसे ही मैंने क्लास ट्वेल्थ को टच किया, मेरे टच करते ही क्लास ट्वेल्थ के जितने भी सब्जेक्ट्स के कोर्स, जितने भी सब्जेक्ट्स पर वीडियोस बन गए होंगे वो सभी स्क्रीन पर नजर आ जाएंगे। और अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लास ट्वेल्थ का Geography मिलेगा। और जैसे ही आप क्लास ट्वेल्थ के Geography पर क्लिक करते हैं, क्लास ट्वेल्थ Geography क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्लास ट्वेल्थ Geography के वीडियोस दिखेंगे। ये जो वीडियोस होंगे ये वीडियोस आपके एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग होंगे और यहाँ पे जो वीडियोस होंगे ये चैप्टर वाइज फॉर्मेट में अरेंज होंगे। चैप्टर वाइज में भी टॉपिक वाइज आपको यहाँ पे वीडियोस अरेंज मिलेंगे। So it is up to you. अगर आप यूट्यूब से कंफर्टेबल है तो यूट्यूब से पढ़िए, लेकिन अगर आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पा रहे हैं तो आप वेबसाइट के माध्यम से अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं। साथ ही साथ आप लोग Magnet Brains का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। आप Magnet Brains के ऐप के माध्यम से भी आप इन वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं। आप जिस चीज़ में कंफर्टेबल हो आप वहां से पढ़िए, यूट्यूब, वेबसाइट, ऐप, ठीक है। पढ़ना तो पढ़ो, नहीं पढ़ना है तो मत पढ़ो, वो आपकी इच्छा है, ठीक है। लेकिन पढ़ लो, पढ़ लो, अपने माँ बाप के लिए पढ़ लो, अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, वो खुश हो जाएंगे, ठीक। और आप लोगों के लिए एक और खुशखबरी वाली बात है, वो खुशखबरी ये है कि Magnet Brains ने अपना एक नया चैनल लॉन्च किया है जो कि है Magnet Brains हिंदी के नाम से। ये जो चैनल है ये टोटली हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए है, चाहे वो स्टेट बोर्ड में पढ़ रहे हों या सीबीएसई में हो, या इस चैनल पे जितना भी कंटेंट है वो पूरा हिंदी में अवेलेबल है। और यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। सो आप अपने, अगर आपका कोई फ्रेंड या आपका कोई रिलेटिव या आपका कोई भाई बहन अगर हिंदी मीडियम में हो तो आप उन्हें Magnet Brains हिंदी करके आप इस चैनल को रिकमेंड कर सकते हैं। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहां पे क्लास केजी से लेके क्लास ट्वेल्थ तक पढ़ाया जाता है और यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। सो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोस को शेयर कीजिए, Magnet Brains के बारे में बताइए, अपने स्कूल, कॉलेजेस, ट्यूशन भाई बहनों को बताइए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।